जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़। आज जिस लेक्चर के बारे में हम बात करेंगे वो है mughal empire के ऊपर। लास्ट टाइम हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करी थी, उसके एडमिनिस्ट्रेशन, सोसाइटी और कल्चर के बारे में बात करी थी। आज हम ये देखेंगे कि किस तरह से दिल्ली सल्तनत से एक ट्रांजिशन होता है नॉर्दर्न इंडिया में और mughal empire का क्रिएशन होता है। आज के लेक्चर में हम लोग प्राइमरीली बात करेंगे मेजर मुगल रूलर्स के बारे में, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट मुगल रूलर्स थे और उनके क्या-क्या अचीवमेंट्स थे, किस तरह से नॉर्दर्न इंडिया में mughal empire का स्प्रेड होता है और साथ ही साथ फॉल भी होता है। तो rise and fall of mughal empire के बारे में आज हम बात करेंगे और इसी चैप्टर में हम इस mughal empire के दौर में बने सूर एम्पायर के बारे में भी बात करेंगे, जहां पर एक बहुत ही शॉर्ट लिव्ड सूर एम्पायर का डेवलपमेंट होता है under the leadership of Sher Shah Suri. तो इन सारे टॉपिक्स के ऊपर बात करने से पहले सबसे पहले हम बात करेंगे कि किस तरह से mughal empire का फाउंडेशन होता है और mughal empire का फाउंडेशन जिस इवेंट से होता है उस इवेंट को फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कहा जाता है, जो कि अप्रैल 1526 में लड़ा गया था। यही वो लेजेंडरी लड़ाई थी, पानीपत के मैदान की पहली लड़ाई, जिसमें मोहम्मद ज़हीरुद्दीन बाबर अपने ओपोनेंट इब्राहिम लोधी को डिफीट करता है और इब्राहिम लोधी को डिफीट करके mughal empire का एस्टैब्लिशमेंट नॉर्दर्न इंडिया के अंदर करता है। लड़ाई के अंदर बाबर की क्या स्ट्रैटेजी थी, क्यों एक छोटी आर्मी होने के बाद भी बाबर ने अपने से कहीं बड़ी अफगान आर्मी को डिफीट किया और उसके बाद ही mughal empire का एस्टैब्लिशमेंट हो पाया। इस फोटोग्राफ की मदद से अपन इस लड़ाई को समझेंगे कि किस तरह से बाबर ने एक छोटी सेना होने के बावजूद अपने से ताकतवर अफगानों को हरा दिया। यहां पे स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है, जहां एक तरफ लाल रंग के कुछ बॉक्सेस और दूसरी तरफ आपको दिखाई दे रहे हैं नीले रंग के कुछ बॉक्सेस। तो ये जो नीले रंग के बॉक्सेस हैं, दे आर दी अफगान्स। यहां पे है अफगान खेमा, और जो रेड कलर का एरिया है या रेड कलर के जो बॉक्सेस हैं वहां पे जो आपको दिखाई दे रहा है, दे आर द मुगल्स। अब बाबर जो कि एक छोटी सेना लेके आया था, बाबर की ऑटोबायोग्राफी होती है जिसको तुजुक ए बाबरी कहते हैं, जिसमें बाबर ने इस बैटल के बारे में काफी डिटेल में बातें बताई है। तो अकॉर्डिंग टू बाबर उसके पास सिर्फ साढ़े बारह हजार की फौज थी, पर बहुत सारे मॉडर्न हिस्टोरियंस इसको अंडर एस्टिमेशन मानते हैं कि शायद बाबर ने अपनी जीत को और ज़्यादा ग्लोरीफाई करने के लिए ये बताया कि उसकी आर्मी का साइज़ बहुत छोटा था और कहीं ना कहीं उसकी आर्मी उससे थोड़ी बड़ी होगी, लेकिन फिर भी मॉडर्न हिस्टोरियंस कोई भी पच्चीस हज़ार से ज़्यादा उसकी आर्मी को नहीं मानते। तो अगर हम पच्चीस हज़ार और बारह हज़ार का एक एवरेज निकाल ले तो करीब अराउंड सेवनटीन थाउजेंड के आसपास या सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास बाबर की आर्मी रही होगी, मिलिट्री स्ट्रेंथ रही होगी। <clears throat> वहीं उसके मुकाबले अफगानों की मिलिट्री स्ट्रेंथ कम से कम पचास हज़ार रही थी। बाबर के अकॉर्डिंग <clears throat> तो एक लाख के आसपास रही थी, लेकिन ये बाबर की तरफ से ओवर एस्टिमेशन माना जाता है तुज़ुक बाबरी में। तो मॉडर्न हिस्टोरियंस इसको थोड़ा प्रैक्टिकल बताते हैं और कहते हैं कि फिफ्टी थाउजेंड के आसपास अफगानों की स्ट्रेंथ रही होगी। अब फिर भी अगर हम ये मान लें कि बाबर की स्ट्रेंथ सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड थी और अफगानों की स्ट्रेंथ फिफ्टी थाउजेंड थी, तो भी ये कोई मैच नहीं था। लेकिन बाबर ने पानीपत की ये पहली लड़ाई लड़ी इसलिए थी क्योंकि उसके पास में तोपें और बंदूकें थी और साथ ही थी उसके पास में बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी और टैक्टिक्स, जिसके दम पर उसको इस बात का विश्वास था कि वो अपने से ज़्यादा ताकतवर अफगान आर्मी को डिफीट कर सकता है। अब क्या स्ट्रैटेजी थी बाबर की, किस तरह से बाबर ने अपने फॉर्मेशंस को बनाया था। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पानीपत टाउन। ये जो टाउन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, ये पानीपत का टाउन है। <clears throat> यहाँ पे आपको एक ब्लू कलर का पैच दिखाई दे रहा है जो कि एक ट्रिब्यूटरी थी यमुना नदी की, और इस ट्रिब्यूटरी के पीछे कुछ गड्ढों को खोदकर उनमें सूखी कटी हुई लकड़ियां बाबर ने भर दी थी। सामने बाबर ने बैलगाड़ियों की एक पंक्तियां लगाई थी, यानी कि बुलक कार्ट्स की एक पूरी लाइन बना दी थी। अब यहां पे दिखाई क्या दे रहा है, यहां पे यह समझ में आ रहा है कि बाबर जो हमलावर था, जो एक इन्वेडर था, लेकिन लड़ाई के मैदान में उसने एक डिफेंसिव फॉर्मेशन बनाया था, क्योंकि वो जानता था उसकी मिलिट्री स्ट्रेंथ कम है और अगर उसको अपने हथियारों का बेहतरीन इस्तेमाल करना है तो पहले अपने फौजियों को बचाना होगा किसी मैसिव असॉल्ट से। इसीलिए बाबर ने इन्वेडर होने के बावजूद बैटलफील्ड के अंदर एक किलेबंदी कर दी, एक फोर्टिफिकेशन कर दिया, जहां पे बाबर ने अपने लेफ्ट फ्लैंक में सपोर्ट लिया यमुना की एक ट्रिब्यूटरी का और ट्रेंचेस खोद के उसमें लकड़ियां भर दी कि अफगान सेना इस फ्लैंक से आगे बढ़ के उसके ऊपर अटैक नहीं कर सके। सिमिलरली बाबर ने अपने राइट फ्लैंक में पानीपत टाउन का सपोर्ट लिया कि पानीपत टाउन अगर उसके राइट फ्लैंक पे होगा तो अफगान वहां से भी आगे बढ़ के उसके ऊपर हमला नहीं कर सकते। अब अफगान सिर्फ और सिर्फ सीधा हमला कर सकते थे, लेकिन सीधे हमले से बचने के लिए उसने एक सीधे हमले से बचने के लिए उसने 700 बैलगाड़ियाँ मंगवाई थी। 700, 700 बुलक कार्ट्स उसने अरेंज करी थी और अपने फॉर्मेशन के सामने लगा दी थी, जिससे कि सामने से भी हमला अगर अफगान करें तो बैलगाड़ियों का ये फॉर्मेशन, बैलगाड़ियों का ये ब्लॉकेड उनके मोमेंटम को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दे। क्योंकि इस तरह के पिच्ड बैटल्स में जब कोई सेना हमला करती तो मोमेंटम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है, और इसीलिए उस मोमेंटम को ज़ीरो करने के लिए सामने बैलगाड़ियां लगा दी। लेकिन यहाँ पे छोटे-छोटे गैप्स रखे गए कि अगर बाबर की टुकड़ियों को आगे बढ़कर हमला करने की ज़रूरत पड़ी अफगानों के ऊपर तो गैप्स होने चाहिए। सिमिलरली इन बैलगाड़ियों के बीच में भी कुछ-कुछ गैप्स आपको दिखाई दे रहे हैं, और इसका भी ऑब्जेक्टिव यही था कि अगर बाबर को हमला करना हो तो उसके ट्रूप्स वहां से निकलकर तेजी से फैल जाएं बैटलफील्ड में और फैलकर अफगानों के ऊपर हमला करें। अफगानों के पास कोई योजना नहीं थी। उनके पास में ये जो गोल यानी कि जो सर्कल्स आपको नीले रंग में दिखाई दे रहे हैं, ये अफगानों के हाथी हैं जो उनके लिए ट्रंप कार्ड जैसे थे, जिसके दम पर वो बाबर को बाबर को कुचल देना चाहते थे। उसके अलावा अफगानों की फौज में घुड़सवार और पैदल सैनिकों की भी कोई कमी नहीं थी और वो लड़ना भी बहुत अच्छा जानते थे। अब लड़ाई की शुरुआत होती है बाबर के तोपखाने से। बाबर के पास एक ऐसा सीक्रेट वेपन था जो अब तक भारत में बहुत रेयरली यूज हुआ था। दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य के कृष्णदेव राया ने इसका प्रयोग किया था आदिल शाही सल्तनत की एक डायने आदिल शाही सल्तनत के अगेंस्ट एक लड़ाई में। लेकिन उसके अलावा कोई बड़ा यूज भारत में इस तरह के वेपन्स का नहीं हुआ था। दक्षिण के कृष्णदेव राया को भी ये तोपें और बंदूकें पुर्तगालियों से मिली थी, जिसके बारे में आने वाले लेक्चर्स में हम बात भी करेंगे जब हम विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। <clears throat> लेकिन यहाँ पे उत्तर भारत में ये एब्सोल्युटली एक सीक्रेट वेपन था। बाबर के पास मस्कीटियर्स थे, जो उसके बंदूकचियों को अंग्रेजी में कहा जाता है, और उसके पास उसके तोपची यानी कि आर्टिलरी मैन थे, जिनके कमांड में बहुत सारी तोपें थी। हमले की शुरुआत या लड़ाई की शुरुआत ऐसे ही होती है कि बाबर की तरफ से ये जो बीच में आपको ट्रायंगल्स दिखाई दे रहे हैं रेड कलर के, ये इसकी तोपें और बंदूकें हैं। ये फायर करना शुरू करते हैं अफगानों के ऊपर, और जब ये अफगानों के ऊपर फायर करना शुरू करते हैं तो लड़ाई की शुरुआत यहाँ पे होती है। अनफॉर्चुनेटली इब्राहिम के लिए या अफगानों के लिए लड़ाई की शुरुआत ही ख़राब होती है, क्योंकि जैसे ही तोपों का फायर और धमाकों की आवाज़ और बारूद की गंध पूरे एनवायरनमेंट में फैलती है तो जितने भी हाथी होते हैं, ये हाथी जिनके दम पर लड़ाई लड़ने की मंसूबा तैयार किया था इब्राहिम लोदी ने, वो सारे हाथी जिसको हम कहते हैं लोकल लैंग्वेज में बिदक जाते हैं, वो घबरा जाते हैं। हाथी ने इस तरह के धमाकों की आवाज़ कभी नहीं सुनी थी, इस तरह की बारूद की गंध के वो आदी नहीं थे, और कई फायर, कई शॉट, कई गोले, कई शेल्स आके हाथियों को लग भी रहे थे, जिससे वो या तो घायल हो रहे थे या डर के मारे भागना शुरू कर रहे थे और हाथियों ने अपनी ही आर्मी को रौंदते हुए भागना शुरू कर दिया। और यहाँ से <clears throat> इसी पॉइंट से डिस्ट्रक्शन की शुरुआत होती है इब्राहिम की आर्मी की, जब उसी के हाथी पीछे पलट कर भागना शुरू कर देते हैं और भागने की प्रोसेस में वो अपने ही सैनिकों को कुचलने लगते हैं। तो केओटिक सिचुएशन इब्राहिम के लिए लड़ाई की शुरुआत में ही बन गई, लेकिन इब्राहिम ने भी इतनी जल्दी हिम्मत नहीं हारी और इब्राहिम ने अपने ट्रूप्स को ऑर्डर्स दिए कि वो आगे बढ़ें और आगे बढ़ के मार्च करें और हमला करें। <clears throat> लेकिन जैसे ही इब्राहिम के सैनिक आगे बढ़ते, उनके ऊपर तोपों और बंदूकों से जोरदार फायर किया जाता। जब इब्राहिम के ट्रूप्स दूर होते तो तोपें उनके ऊपर फायर करती, और जब इब्राहिम के ट्रूप्स क्लोज, क्लोज रेंज में आ चुके होते तो बाबर की बंदूकें उनके ऊपर फायर करती, और इस तरह वेव आफ्टर वेव अफगानों के हमले फेल होने लग गए। इसी बीच बाबर ने तुलुगमा टैक्टिक्स का यूज करके इन गैप से अपनी टुकड़ियों को भेजना शुरू किया और ये टुकड़ियाँ आगे बढ़ के इब्राहिम के सैनिकों के ऊपर तीरों की बौछार करके उनको घायल करती, उनको तितर-बितर करती। इससे पहले कि अफगान इनको काउंटर अटैक कर सकते या काउंटर अटैक करके इनको पकड़ते, ये तुलुगमा ट्रूप्स वापस अपने बैलगाड़ियों के, अपने फोर्टिफिकेशन की सेफ्टी में चले जाते। तो ये जो पद्धति थी, ये जो स्टाइल था बैटल का, ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट के लिए बिल्कुल नया था, जहाँ पर कि राइट फ्लैंक और लेफ्ट फ्लैंक आगे आके हमला करते, दुश्मन को नुकसान पहुंचाते दाएँ और बाएँ से, और वापस अपनी पोजीशंस में आ जाते, इससे पहले कि दुश्मन उनके ऊपर काउंटर अटैक करे। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था सेंट्रल एशिया के तेज दौड़ने वाले घुड़सवार और घोड़ों ने, और साथ ही साथ उनकी जो स्किल थी तीरंदाजी की, आर्चरी की, घोड़े की पीठ पर बैठकर उस स्किल ने। और देखते ही देखते अफगान आर्मी के फ्लैंक्स में, अफगान आर्मी के अंदर केओटिक सिचुएशन डेवलप हो गई। सामने अगर वो हमला करते तो तोपों और बंदूकों का सामना करना पड़ता, अगर अपनी ही पोजीशन पे रुकते तो दाएँ और बाएँ से बाबर के ट्रूप्स हमला करके उनको नुकसान पहुंचाते। तो वो बिल्कुल एक रिम रॉक सिचुएशन में पहुँच गए। रिम रॉक सिचुएशन उस सिचुएशन को कहा जाता है रॉक क्लाइंबिंग में, जब आप ऐसी जगह फंस जाते हो जहाँ पे आप रॉक पर ना ऊपर चढ़ पाते हो ना नीचे आ सकते हो। तो इब्राहिम की हालत भी ऐसी हो गई, वो रिम रॉक सिचुएशन में फंस गया। और बाबर यही चाहता था कि इब्राहिम पैनिक में आए। इब्राहिम पैनिक में आता है, इब्राहिम के कुछ कमांडर्स इब्राहिम को ये सजेशंस देते हैं <clears throat> कि यहाँ पे हमको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या करना है, इनके पास तोपें हैं, बंदूकें हैं, इन्होंने अपने आप को एक ऐसे प्रोटेक्टिव फॉर्मेशन में बना दिया है कि हम इनके ऊपर हमला नहीं कर सकते। अगर ये प्रोटेक्शन या इनके फोर्टिफिकेशन एक बार हम लांग जाएँ तो फिर इनको कुचलने में भी देर नहीं लगाएँगे। लेकिन इन्होंने इतना बढ़िया फॉर्मेशन बनाया कि हमको अभी कुछ प्लान समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या करें। और इसलिए इब्राहिम के कई कमांडर्स ने उसको ये सजेशन दिया कि सही यही होगा कि इस समय हम बैटलफील्ड छोड़ दें और बैटलफील्ड छोड़कर कहीं भाग जाते हैं। बाद में अपने आप को रीग्रुप करेंगे, रीगैदर करेंगे और काउंटर अटैक करेंगे बाबर के ऊपर और फिर उसको बाद में हराएँगे जब उसने इस तरह के फोर्टिफाइड फॉर्मेशंस ना बना रखे हो। लेकिन इब्राहिम आ, कुछ अलग सोच का इंसान था। इब्राहिम ने कहा कि अब जो भी होगा इसी बैटलफील्ड में होगा, या तो विजय होगी या वीर गति होगी। और ऐसा कह के इब्राहिम भी अपने साथ लगभग 6000 की टुकड़ी लेकर आगे बढ़ता है और कोशिश होती है कि एक बार और कोशिश की जाए बाबर के फॉर्मेशंस को तोड़कर उसके प्रोटेक्टेड एरिया में घुसने की। अनफॉर्चुनेटली उस प्रोसेस में इब्राहिम मारा जाता है और इब्राहिम की डेथ होते ही अफगान आर्मी में भगदड़ मच जाती। अफगान भागने लगते हैं पीछे और यहीं पे मुगल आगे बढ़ना शुरू करते हैं। ये जो मुगल्स अपने प्रोटेक्टेड फॉर्मेशन में थे, अब इब्राहिम की डेथ के बाद आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर भागते हुए अफगानों के ऊपर हमला करके उनको ना सिर्फ मारते हैं बल्कि बहुत सारों को घेर कर प्रिजनर ऑफ वॉर बना लेते हैं। और इस तरह से पानीपत की ये पहली लड़ाई कुछ ही घंटों में बाबर जीत जाता है। जैसे कि वो तुजुक बाबरी में लिखता है कि जब सूरज भाले के नोक पर आया था तब तक मैं ये लड़ाई जीत चुका था। माना सोचा जाता है कि शायद सुबह नौ बजे लड़ाई शुरू हुई थी और दोपहर के बारह बजते बजते या एक बजते बजते ये लड़ाई पूरी हो चुकी थी। इब्राहिम के पास में, इब्राहिम ने बाबर के पास तोपें और बंदूकें थी, इसकी जानकारी उसको नहीं थी, और अगर थी भी तो उसके पास कोई प्लान नहीं था, कोई और विकल्प नहीं था उसका सिवाय इसके कि वो फ्रंटल असॉल्ट करे। बट वो बेकार साबित हुआ इब्राहिम के लिए, उसकी डेथ होती है। इसी के साथ लोधी डायनेस्टी का एंड होता है और लोधी डायनेस्टी के एंड के साथ ही mughal empire का एस्टैब्लिशमेंट होता है उत्तर भारत में। लेकिन एस्टैब्लिश होते ही mughal empire कंसोलिडेट नहीं हो पाया था, उसको बहुत मेहनत करनी पड़ी थी अपने आप को कंसोलिडेट करने में। लेकिन उससे पहले कि हम आगे की स्टोरी की बात करें, यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख देता हूँ जो आपको इस बैटल के बारे में याद रखनी है। फॉट बिटवीन, किसके बीच में लड़ा गया था? Fought between Babur and Ibrahim.
लोधी। सबसे पहली चीज़ ये कहाँ लड़ा गया था भाई? बैटल ऑफ पानीपत बोलते हैं तो पानीपत में ही लड़ा गया था। दूसरी चीज़, बाबर यूज्ड आर्टिलरी गन्स यानी कि तोपें and match lock musket. Babur used artillery guns and match lock musket rifles. ये जो मैच लॉक मस्केट राइफल्स होती थी ये बड़ी इंटरेस्टिंग राइफल्स होती थी, दुनिया की शुरुआती राइफल्स हुआ करती थी। इस राइफल की खासियत, खासियत तो मैं क्या कहूँ, ये राइफल फंक्शन बड़े, आ, आज जैसी राइफल्स जैसी नहीं होती थी, जैसे आज सेल्फ लोडिंग राइफल्स होती है कि एक शॉट फायर करो और दूसरा अपने आप लोड हो जाता है, तो ये ऐसी नहीं हुआ करती थी। ये ऐसी हुआ करती थी कि जिसमें एक शॉट फायर करते थे आप, उस शॉट को फायर करने के बाद बंदूक के बैरल को नीचे करना होता था, बंदूक के बैरल को नीचे करके उसके अंदर बारूद डालना होता था, बारूद डालने के बाद उसमें गोली डालनी होती थी, गोली डालने के बाद रैम रॉड से उस गोली और बारूद को नीचे स्टफ करना होता था और उसको नीचे स्टफ कर, तेज़ी से नीचे स्टफ करना होता था और उसको नी-, तेज़ी से नीचे स्टफ करने के बाद बंदूक को वापस, बंदूक के बैरल को वापस फिट करना होता था। अब उसके बाद में भी ट्रिगर पुल करके शॉट नहीं लगता था। यहाँ पे एक बत्ती लगी हुई होती थी जिसको आग लगानी पड़ती थी, इसीलिए इसको मैच लॉक राइफल कहा जाता है। उस बत्ती को आग लगानी पड़ती थी और सुलगती हुई बत्ती बुझे उससे पहले ट्रिगर पुल करना होता था। तो जैसे ही आप ट्रिगर पुल करते थे तो वो जो बत्ती है वो बारूद में जाके लगती थी और उससे एक्सप्लोजन होता था बारूद में, और बारूद के उस एक्सप्लोजन के प्रेशर से गोला निकलता था या गोली निकलती थी और दुश्मन को जाके लगती थी। ये बंदूकों को इसका जिसको हम कहते हैं रीलोडिंग टाइम बहुत ज़्यादा होता था। एक गोली फायर करके दूसरी गोली फायर करने के बीच में 30 सेकेंड्स का टाइम लगता था, वो भी उसको जो कि एक एक्सपीरियंस्ड राइफल मैन हुआ करता था, वरना किसी इनएक्सपीरियंस्ड के हाथ में ही आ जाए तो शायद वो एक फायर भी ना कर पाए। तो इतना आसान भी नहीं था इन बंदूकों को चलाना, लेकिन फिर भी ये बंदूकें होना ही अपने आप में एक बहुत बड़ा एडवांटेज था। और बाबर के मस्केट राइफल मैन इस बंदूक को यूज़ करने में बहुत माहिर थे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक गोली फायर करके दूसरी गोली फायर करने में उनको 30 सेकंड लगते थे, लेकिन उसको भी वो बहुत ही सिस्टमैटिक और ऑर्गेनाइज्ड वे में करते थे कि कुछ राइफलमैन जब फायर करते थे तब तक दूसरा लोड कर चुका होता था अपनी गोली को, और जैसे ही एक गोली, एक लाइन पूरी गोली अपनी चला चुकी होती थी राइफलमैन की, तब पीछे वाली लाइन अपना निशाना लेके अपनी गोलियाँ चलाती थी एक एक करके। बाय that time Jin rifleman की गोलियाँ चल चुकी होती थी वो रीलोडिंग कर चुके होते थे अपनी राइफल की और वो वापस फायर करते थे। तो इस तरह 30 सेकंड का रीलोडिंग टाइम होने के बाद भी बाबर की तरफ से जो फायर आता था तो वो लगातार आता था। ऐसा नहीं होता था कि सारी गोलियाँ चल गई और 30 सेकंड का समय मिल गया अफगानों को आगे बढ़ने का, नहीं, वो उतना भी समय नहीं दे रहे थे क्योंकि वो बारी-बारी से लोड और रीलोड करके गोलियाँ चला रहे थे, तोपें चला रहे थे। और इस तरह से ये मैच लॉक मस्केट राइफल्स और आर्टिलरी गन्स ने पूरा, जिसको हम कहते हैं गेम चेंज कर दिया इस लड़ाई के अंदर इब्राहिम के अगेंस्ट। एक और चीज यहाँ पे है, Babur also used Tulughma tactics. Tulughma का मतलब होता है फ्लैंक अटैक्स। जैसे मैंने आपको बताया कि दाएँ या बाएँ बाजू से निकल के आना, दुश्मन के ऊपर अचानक हमला करना और वापस रिट्रीट कर जाना अपने फॉर्मेशंस में। इस तरह दुश्मन को दाएँ और बाएँ फ्लैंक से चैन नहीं लेने देना और सामने की तरफ लगातार उसके ऊपर फायर करते रहना। तो ये तुलुगमा टैक्टिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस लड़ाई में बाबर की जीत के पीछे। और इसका रिजल्ट होता है बाबर की डिसाइसिव विक्ट्री होती है, निर्णायक उसकी जीत होती है। और जैसे कि मैंने आपको कहा, दिल्ली और आगरा जैसे बड़े सेंटर्स नॉर्दर्न इंडिया के अब बाबर के कब्जे में आ चुके थे। जैसे ही बाबर के कब्जे में सब कुछ आते तो फिर बाबर आगे रूल करता है, अपना एस्टैब्लिशमेंट करता है। आइए बाबर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम जानते हैं। सबसे पहली चीज, Babur is the founder of Mughal empire in India. He was a descendant of Taimur on his father's side and Genghis Khan on his mother's side, और इसीलिए उसको कहा जाता था चगताई तुर्क। बाबर को चगताई तुर्क कहा जाता था क्योंकि उसकी जो मदर थी वो कुतलुग निगार खानम चगताई खान की बेटी थी और चगताई खान चंगेज़ खान का डिसेंडेंट था। तो इसीलिए एक तरफ से चगताई और दूसरी तरफ उसके फादर उमर शेख मिर्ज़ा तैमूर का डिसेंडेंट था, तो वो तुर्क थे। तो चगताई और तुर्क के कॉम्बिनेशन से इसे चगताई तुर्क कहा जाता था, जो कि बाबर की एथनिक आइडेंटिटी थी। वैसे बाबर उज़्बेकिस्तान का रहने वाला था, फरगाना के इलाकों में, जो समरकंद और बुखारा के इलाके हैं, वहाँ पे उसका एक छोटा सा किंगडम हुआ करता था, जो कि उसके फादर उमर शेख मिर्ज़ा रूल करते थे। लेकिन उमर शेख मिर्ज़ा की डेथ के बाद में बाबर के रिलेटिव्स ने उसके अगेंस्ट रिबेलियन कर दिया, क्योंकि उस समय बाबर की उम्र बहुत कम थी, तो बाबर इस पोजीशन में नहीं था कि वो उस रिबेलियन को क्रश कर सके। तो इसीलिए उसको भाग के अफ़गानिस्तान आना पड़ा। और अफ़गानिस्तान में आने के बाद में काबुल और उसके आसपास के इलाके में बाबर ने अपना एक इंडिपेंडेंट किंगडम इस्टेब्लिश कर दिया। बाबर का एक ही ऑब्जेक्टिव था लाइफ में, फरगाना को वापस हासिल करना। वो जगह जहाँ पे उसका बचपन बीता था, वो जगह जो उसकी पेटर्नल किंगडम हुआ करता था। लेकिन उसके लिए बाबर को पैसा चाहिए था और अफ़गानिस्तान के इलाकों में अगर उसने छोटा सा किंगडम बना भी लिया था तो वहाँ से उसको इतना पैसा नहीं मिलने वाला था कि वो कोई मैसिव आर्मी बना सके और फरगाना के इलाकों में हमला कर सके। इसीलिए उसने भारत के पंजाब के इलाकों में हमले करके लूटपाट करनी शुरू करी ताकि कुछ पैसा एक्यूमुलेट कर सके, एक बड़ी आर्मी बना सके और फरगाना के इलाकों को दोबारा जीत सके। इसी प्रोसेस में उसको दौलत खान लोधी का इनविटेशन मिलता है, जो लोधी डायनेस्टी का या लोधी एम्पायर का पंजाब का गवर्नर था। भाई जब बाबर ने सबसे पहले पंजाब में हमले किए तो उसका सामना दौलत खान लोधी से ही हुआ होगा, जो पंजाब का गवर्नर था। और पंजाब के गवर्नर दौलत खान लोधी ने, लोधी को जब ये बात पता चली कि बाबर हमले इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उसको पंजाब एक्वायर करना है, वो हमले इसलिए कर रहा है क्योंकि उसको वेल्थ एक्वायर करनी है। <clears throat> तो दौलत खान लोधी ये सोचता है कि अगर बाबर को मैं अपने साथ मिला लूं और हम मिलके इब्राहिम को डिफीट कर दें तो बाबर को वेल्थ मिल जाएगी जो वो चाहता है, और मेरे रास्ते से इब्राहिम हट जाएगा तो फिर मैं दिल्ली को एक्वायर कर सकता हूँ, आगरा को एक्वायर कर सकता हूँ, दिल्ली सल्तनत का नया सुल्तान बन सकता हूँ। तो ये लालच आ गया दौलत खान लोधी के मन में, और इसी लालच से दौलत खान लोधी ने बाबर को इनवाइट करने की गलती कर दी। क्योंकि जब बाबर दौलत खान लोधी के इनविटेशन में पंजाब आ गया तो उसने पूरे पंजाब के ऊपर कब्जा कर लिया, ये कह के कि पंजाब के इलाके तो पहले ही हमारे हमारे एंसेस्टर तैमूर ने जीते थे और उसके बाद उनके गवर्नर सैयद डायनेस्टी के खिज्र खान को दे दिए थे।
तो ये इलाके तो हमारे बाप दादाओं के जीते हुए हैं, दौलत खान लोधी का इन इलाकों पे कोई राइट नहीं है। तो बाबर ने अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ का फ़ायदा उठा के दौलत खान लोधी और उसके बेटे दिलावर खान लोधी दोनों को कंट्रोल कर लिया। और दोनों को कंट्रोल करने के साथ दौलत खान लोधी को तो इम्प्रिजन कर दिया, दिलावर खान को अपने साथ मिला लिया और खुद आगे बढ़ा इब्राहिम को डिफीट करने के लिए और दिल्ली आगरा के ऊपर कब्जा करने के लिए। और फिर उसी प्रोसेस में आगे पानीपत की लड़ाई होती है और उसमें बाबर जीतता है और भारत में mughal empire का एस्टैब्लिशमेंट करता है। तो वो जो सब कुछ मैंने बताया वही इन तीन पैराग्राफ्स में लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हम कि बाबर की डेथ होती है। अच्छा, यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बाबर में हम ऐड कर देते कि अकेले पानीपत की लड़ाई नहीं होती है जिससे कि बाबर का एस्टैब्लिशमेंट भारत में हुआ था। इनफैक्ट पानीपत के बाद उसको एक और बड़ी और दो छोटी लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती है। तो वो जो एक और बड़ी उसको लड़ाई लड़नी पड़ती है वो होती है 1527 में। In 1527 Babur faced a powerful Rajput confederacy led by Rana Sanga in Battle of Khanwa. Khanwa की लड़ाई होती ईस्टर्न राजस्थान में, जहां पे बाबर को एक बहुत ही पावरफुल राजपूत कॉन्फेडरेसी जो राणा संग्राम सिंह के अंडर में थी, जिसमें आज के राजस्थान के लगभग सारे मेजर रूलर्स और उनकी मिलिट्री स्ट्रेंथ एक्यूमुलेट हो गई थी, उनसे मुकाबला करना पड़ा क्योंकि उनका एम्बिशन भी दिल्ली और आगरा को जीतना था। तो बाबर को अगर दिल्ली और आगरा में अपने रूल को बनाए रखना था तो पहले इस राजपूत कॉन्फेडरेसी को डिफीट करना उसके लिए ज़रूरी था। हालांकि राजपूत कॉन्फेडरेसी मैसिव थी और बहुत स्ट्रांग थी और कई लड़ाइयाँ एक के बाद एक जीत चुकी थी। जिस राजपूत कॉन्फेडरेसी ने इब्राहिम लोधी को भी खटौली और धौलपुर की लड़ाइयों में हराया था, तो उनका मोराल बहुत हाई था। लड़ाई उन्हीं के घर में लड़ी जा रही थी, लेकिन एक बार फिर खानवा की लड़ाई में बाबर का वो फोर्टिफाइड फॉर्मेशन जैसा उसने पानीपत में बनाया था और तोपों और बंदूकों का सटीक इस्तेमाल एक बार फिर उसको जीत दिलाता है एक बहुत ही ताकतवर ओपोनेंट के अगेंस्ट।
हालाँकि बाबर को भी उस लड़ाई में बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है, जितना कि उसने पानीपत की लड़ाई में बिल्कुल भी नहीं उठाया था। लेकिन इस लड़ाई में बहुत ज़्यादा घमासान युद्ध होता है और बिल्कुल दिन भर चलता है ये युद्ध। लेकिन राणा संग्राम सिंह को एक गोली लग जाने की वजह से वो घायल हो जाते हैं और इसी वजह से आखिरी मोमेंट पे इस लड़ाई का पलड़ा मुगलों की तरफ चला जाता है। लड़ाई के बीच में छोटा सा सीज फायर भी हुआ था। इस सीज फायर के प्रोसेस में भी बाबर ने राजपूत सैनिकों के ऊपर हमला कर दिया था, गोलीबारी कर दी थी, जिससे भी राजपूतों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो बाय हुक और बाय क्रुक, लेकिन बाबर को ये लड़ाई जीतनी थी, उसने ये लड़ाई जीत ली। इस लड़ाई को जीतने के लिए उसने अपने सैनिकों का मोराल बूस्ट करते हुए उनको ये भी कहा कि ये लड़ाई जिहाद है, क्योंकि अब तक हमने जिससे लड़ाई करी यानी कि इब्राहिम से, वो तो हमारी तरह एक मुसलमान था, लेकिन अब हम जिससे लड़ाई कर रहे हैं राणा संग्राम सिंह, वो एक हिंदू है और किसी नॉन मुस्लिम के अगेंस्ट एक मुस्लिम आर्मी को लड़ाई करते हुए जिहाद की तरह सोचना चाहिए कि वो जिहाद कर रही है, जिससे कि उसने धार्मिक रूप से अपने ट्रूप्स के मोराल को बूस्ट करने की कोशिश करी। बाबर शराब भी पीता था, लेकिन इस लड़ाई के पहले बाबर ने अपने सारे सैनिकों को ये कहा कि बस अब आप बहुत हुआ, आज से मैं एक सच्चा मुसलमान बनूँगा और इसलिए शराब को मैं अब छोड़ रहा हूँ और अब हम जिहाद करेंगे राजपूतों के खिलाफ। और इस तरह वो सेना, मुगलों की वो सेना जो अब भारत में रहना भी नहीं चाह रही थी, क्योंकि उन्हें भी नहीं पता था कि भारत में पानीपत की लड़ाई जीतने के बाद बाबर रुकने का मन बना लेगा, और ऊपर से उनको एक और ताकतवर शक्ति के साथ में भिड़ना था, जिससे कुछ शुरुआती मुठभेड़ों में मुगलों की हार भी हो चुकी थी। तो मुगल सेना के अंदर बहुत ज़्यादा डीमोरलाइजेशन था। तो इस डीमोरलाइजेशन को बहुत इंटेलिजेंटली रिलीजन के सहारे से बाबर ने मोरल बूस्ट करने में तब्दील कर दिया और फिर अपना प्रोटेक्टेड फॉर्मेशन बनाया, डिफेंसिव फॉर्मेशन बनाया, तोपों और बंदूकों का सटीक इस्तेमाल किया, सीज फायर के दौरान भी दुश्मन के ऊपर हमला किया। और इसलिए मैंने कहा कि बाय हुक और बाय क्रुक बाबर को ये लड़ाई जीतनी थी, वो ये लड़ाई जीत गया। और इस लड़ाई में जीत के बाद ही वो पावरफुल mughal empire या mughal empire का उत्तर भारत में एस्टैब्लिशमेंट का रास्ता क्लियर हो सका। दो छोटी-छोटी लड़ाइयाँ और लड़ता है बाबर, ताकि उसको किसी तरह की कोई ऑपोजिशन का सामना ना करना पड़े। वो दो छोटी-छोटी लड़ाइयाँ कौन सी होती है? ये तो 1527 में होती है। 1528 में बैटल ऑफ, या बैटल ऑफ नहीं लिखता हूँ, सिंपली लिखता हूँ चंदेरी।
1528 Chanderi. Present day Madhya Pradesh में अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट है, उसी अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा टाउन है चंदेरी। वहीं के किले की घेराबंदी बाबर ने करी थी, जिसको चंदेरी की लड़ाई कहा जाता था। तो चंदेरी की लड़ाई किसके अगेंस्ट हुई थी? अगेंस्ट मेदिनी राय। मेदिनी राय ओरिजिनली राणा संग्राम सिंह के ही एक सामंत यानी कि फ्यूडल लॉर्ड थे, जिसके ऊपर बाबर ने हमला कर दिया था और उस चंदेरी के किले को जीत लिया था। मेदिनी राय मारे गए थे इस लड़ाई के अंदर and Chanderi was taken captive by Babur. 1529 में बाबर फर्दर और ईस्टर्न इंडिया की तरफ आगे बढ़ता है और घाघरा नदी के किनारे एक लड़ाई और लड़ता है। ये लड़ाई होती है मोहम्मद लोधी से, जो कि इब्राहिम लोधी का ही एक कजिन था और थ्रेट पोज कर सकता था बाबर की डोमिनेंस के ऊपर, और इसीलिए बाबर ने आगे बढ़ के उसको भी घाघरा नदी के किनारे हुई इस लड़ाई में पूरी तरह से डिफीट कर दिया। सो 1529 घाघरा की लड़ाई अगेंस्ट मोहम्मद लोधी। तो इस तरह से 1526 में पानीपत, 1527 में खानवा, 1528 में चंदेरी, 1529 में घाघरा नदी की लड़ाई। लगातार चार सालों में चार लड़ाइयां जीत के पूरे उत्तर भारत में बाबर अपना डोमिनेंस सेटअप कर देता है। बट 1530 एडी में बाबर की डेथ हो जाती है और बाबर की डेथ के साथ ही उसको सक्सीड करता है उसका बड़ा बेटा, जिसका नाम था नासिरुद्दीन हुमायूं, जो पहले 1530 से लेके 1540 के बीच में रूल करता है और फिर 1555 से लेके 1556 के बीच में रूल करता है। यानी कि ये 1540 से लेके 1555 के बीच में रूल नहीं करता है। और यही वो फेज होता है जब सूर डायनेस्टी कायम हो गई थी भारत में। लेकिन उससे पहले जरा ये देखिए कि हुमायूं की कहानी क्या थी। Humayun was the eldest son of Babur. Humayun had three brothers, Kamran, Askari and Hindal. Humayun divided the empire among his brothers. Humayun Babur ने मरने से पहले ये डिक्लेयर कर दिया था कि मुझे सक्सीड करेगा मेरा बेटा हुमायूं। लेकिन उन्होंने हुमायूं से भी एक वादा लिया था कि हुमायूं आप अपने भाइयों में, अपने भाइयों के साथ भेदभाव नहीं करोगे, अपने भाइयों को भी उनका हक दोगे।
और इसीलिए बाबर के मरने के बाद हुमायूं, जो कि एक रिलेटिवली जेनरस इंसान था, उसने अपने एक भाई कामरान, एक भाई हिंदाल और एक भाई अस्करी को अलग अलग हिस्से दिए रूल करने के लिए। अफ़गानिस्तान के कामरान हिंदाल को अफ़गानिस्तान के इलाके दिए, अस्करी को गुजरात के इलाके दिए। तो इस तरह से इसने अपने भाइयों को भी जागीरें बांटी और बड़ी बड़ी जागीरें बांटी। लेकिन इसके भाइयों ने आगे चलकर इसके साथ काफ़ी बिट्रेयल किया। Humayun captured Gujarat from Bahadur Shah and appointed Askari as its governor. जैसे कि मैंने आपको बताया कि अस्करी को गुजरात का गवर्नर बनाया गया था। इससे पहले हुमायूं ने गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह के ऊपर हमला किया था। जब राणा संग्राम सिंह की डेथ हुई तो राणा संग्राम सिंह की डेथ के बाद में मेवाड़ थोड़ा कमज़ोर पड़ गया। ऑब्वियसली एक बड़ी लड़ाई वो हारे थे, नुकसान उनका बहुत हुआ था, बहुत सारे कमांडर्स मारे गए थे। राणा संग्राम सिंह की भी लड़ाई के बाद डेथ हो गई थी। तो अब मेवाड़ की राजमाता बन गई थी रानी कर्णावती। और रानी कर्णावती के पास ज़्यादा सैनिक नहीं थे, रिसोर्सेज भी कम बची थी। इसका फ़ायदा उठा के गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने चित्तौड़ के ऊपर चढ़ाई कर दी थी। इसी वक्त रानी कर्णावती को कुछ समझ में नहीं आया था कि वो क्या करें, क्योंकि उनके पास इतने सैनिक नहीं हैं कि वो सुल्तान बहादुर शाह का मुकाबला करके उसको भगा सके मेवाड़ से। इसीलिए इस वक्त रानी कर्णावती ने हुमायूं से मदद भी मांगी थी। एक चिट्ठी भी लिखी थी हुमायूं को और चिट्ठी के साथ एक राखी भेजी थी, यानी कि एक भाई बहन के रिश्ते की दुहाई देते हुए हुमायूं से मदद मांगी थी। शायद हुमायूं समय पर नहीं पहुंच पाया या हुमायूं ने पॉलिटिकली या मिलिटरीली इस मदद को करना उचित नहीं समझा। वजह जो भी रही हो, सुल्तान बहादुर शाह ने कुछ वक्त के लिए मेवाड़ को या चित्तौड़ को घेराबंदी करके अपने कब्जे में ले लिया। चित्तौड़ के वॉरियर्स ने साका किया और चित्तौड़ की रानियों और राजकुमारियों ने और दूसरी रॉयल फैमिली की लेडीज़ ने जौहर किया, यानी कि अग्निकुंड जला के उसमें अपने आप को गिरा दिया ताकि दुश्मनों के हाथ में वो ना आए। बाद में हुमायूं को इस बात का रियलाइजेशन होता है कि मेवाड़ तक पहुंच चुका बहादुर शाह आगरा तक भी पहुंच सकता है। और उसके बाद हुमायूं ने एक हमला किया गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह के ऊपर और इसी प्रोसेस में इसने गुजरात के साथ साथ एक और जगह जीती थी, तो मैं यहां लिख देता हूं गुजरात एंड मालवा। मध्य प्रदेश का पश्चिमी हिस्सा मालवा और गुजरात का हिस्सा हुमायूं ने जीत लिया, सुल्तान बहादुर शाह को डिफीट कर दिया। और इसी के साथ में मेवाड़ के ऊपर से भी सुल्तान बहादुर शाह का कंट्रोल खत्म हो गया था। तो यहां पे हुमायूं को सक्सेस मिलती है, लेकिन हुमायूं को एक और बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ता है और वो चैलेंज होता है पूर्व की तरफ से, यानी कि बिहार की तरफ से।
In the east Sher Khan became powerful. Humayun marched against him and in the battle of Chausa held in 1539, Sher Khan destroyed Mughal army and Humayun escaped from there. अब जहां पश्चिम में गुजरात में हुमायूं ने बहादुर शाह के चैलेंज को तो पूरी तरह से डिफीट कर दिया था, लेकिन पूर्व में बिहार में शेर खान का राइज हुआ था जो कि एक अफगान था और एक बहुत बड़ी कॉन्फेडरेसी वो भी अफगानों की बना चुका था और वो सेंस कर चुका था कि हुमायूं के अंदर वो स्किल नहीं है जो उसके फादर बाबर के अंदर थी, और इसी का फ़ायदा शेर खान उठाना चाहता था। लेकिन हुमायूं ने शेर खान को क्रश करने के इरादे से अपने, अपनी आर्मी को मार्च करने के ऑर्डर्स दिए। लेकिन ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में चौसा नाम की जगह पर शेर खान ने एक लड़ाई में हुमायूं को डिफीट किया। हुमायूं को वापस भागना पड़ा। जैसे तैसे हुमायूं बच पाया उस लड़ाई के अंदर, वापस भागा और आगरा चला गया। लेकिन शेर खान ने चौसा की लड़ाई को जीतने के बाद रुकना मुनासिब नहीं समझा। शेर खान आगे बढ़ता गया और इससे पहले कि शेर खान आगरा पहुंच के आगरा की घेराबंदी करता, हुमायूं और उसके कमांडर बैरम खान को अपनी सेना लेकर आगे बढ़ना पड़ा, एक और चांस लेते हुए कि शेर खान को रोकना है। और दूसरी बार 1540 में फिर इनके बीच में एक लड़ाई होती है जो बिलग्राम की लड़ाई होती है। इस बिलग्राम की लड़ाई में एक बार फिर शेर खान हुमायूं को बुरी तरह हरा देता है। अब हुमायूं के पास और कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि या तो उसके भाइयों से मदद ले, या किसी हिंदू राजा से मदद ले, या फिर भारत छोड़कर भाग जाए, क्योंकि शेर खान के रहते तो हुमायूं की लाइफ का लाइफ को बहुत ज़्यादा खतरा था। पहले हुमायूं ने अपने भाइयों से मदद मांगी, लेकिन उसके भाइयों का साफ कहना था कि अगर आपने आपके भारत के एम्पायर का बंटवारा हमारे साथ नहीं किया तो हम आपकी मदद नहीं करेंगे। थक हार के हुमायूं राजपूतों के पास जाता है और जोधपुर के यानी कि मारवाड़ के राजा मालदेव राठौड़ से कांटेक्ट करता है। इनिशियली मालदेव राठौड़ उसको मदद करने के लिए राजी भी होते हैं, लेकिन जल्दी मालदेव राठौड़ को इस बात का रियलाइजेशन होता है कि हुमायूं के पास अब कुछ भी बचा नहीं है, तो अगर हम मदद करेंगे तो हम ही उसके लिए पूरी ताकत से लड़ाई करेंगे शेर खान से, जो कि मारवाड़ के लिए भी फेवरेबल नहीं था। इसीलिए मालदेव राठौड़ हुमायूं को ये कहते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इतनी मदद कर सकता हूँ इस वक्त कि आप जो भटक रहे हो इधर उधर पंजाब और राजस्थान के इलाकों में, तो यहाँ से मैं आपको कोई सेफ और सिक्योर जगह पहुँचा सकता हूँ। और तब हुमायूं उनकी बात मान के अमरकोट की रियासत में जाते हैं, जो राणा वीरसाल रूल करते थे, जो मालदेव राठौड़ के ही एक फ्यूडल लॉर्ड थे। और वहीं अमरकोट के किले में हुमायूं के उस बेटे का जन्म होता है जो आगे चल के एक बहुत बड़ा मुगल साम्राज्य स्थापित करता है, जिसको दुनिया अकबर के नाम से जानती थी। लेकिन अब हुमायूं को ये रियलाइजेशन होता है कि इस तरह अमरकोट में बैठे रहकर वो शायद ज़िंदगी निकाल सकता है, लेकिन दोबारा मुगल झंडा दिल्ली आगरा में नहीं लहरा सकता। इसके लिए उसको कोई बड़ी मदद की ज़रूरत लगेगी। और तब हुमायूं जाता है एक बार फिर अपने भाई हिंदाल से मदद मांगने। हिंदाल उसको अश्योरेंस देता है कि चलो ठीक है भाई, आप आओ, हम मदद करेंगे आपकी। लेकिन हिंदाल के इरादे कुछ और ही थे। हिंदाल हुमायूं को मार ही डालना चाहता था और इसीलिए हिंदाल के हमला करने से पहले ही हुमायूं को इस बात की खबर लग गई और हुमायूं को अब सब कॉन्टिनेंट से भागकर ईरान की तरफ जाना पड़ा, जहां पे शाह तहमस्प ने उसको शेल्टर दिया। लेकिन उसके बदले उन्होंने शर्त रखी थी कि हुमायूं एक शिया मुसलमान बन के रहेगा ईरान में, तभी उसको मदद दी जाएगी। पर हुमायूं ने उसको एक्सेप्ट किया। एक शिया मुसलमान की तरह हुमायूं का वेलकम होता है ईरान में। हुमायूं, उसकी वाइफ हमीदा बानो बेगम और बैरम खान और उनके कई कुछ सौ सैनिक, कई तो नहीं लेकिन कुछ सौ सैनिक जो उनके पास बचे थे। बट अनफॉर्चुनेटली हिंदाल के हमले से भागने के चक्कर में हुमायूं की, हुमायूं का बेटा जलालुद्दीन या अकबर पीछे छूट जाता है। जो दाई माँ, जो अंगा उसको पालती थी, उसका कैंप पीछे होता है, वो नहीं मैच कर पाती हुमायूं की रफ्तार से और वो सब के सब पकड़ लिए जाते हैं। बाद में ये जो छोटा बच्चा होता है, इसका पूरा अपब्रिंगिंग माहिम अंगा करती और इसका पूरा बचपन कंधार में बीतता है। तो इस तरह से अकबर का सेपरेशन बचपन में ही अपने पेरेंट्स से हो चुका होता है और कंधार में माहिम अंगा के आंचल में पल कर अकबर अकबर बड़ा होता है। तो इस तरह हुमायूं ईरान में चला जाता है और उधर दिल्ली आगरा में सूर डायनेस्टी का एस्टैब्लिशमेंट होता है, जिसकी आगे हम बात करेंगे। हालांकि बाद में हुमायूं दूसरी बार मार्च करता है भारत के अंदर और दूसरी बार मार्च करके भारत में किंगडम रीएस्टैब्लिश करता है। लेकिन इस बीच शेर शाह सूरी जो सिर्फ पाँच साल के लिए रूल करता है, लेकिन इस पाँच सालों में वो इतने सारे रिफॉर्म्स करता है कि उसका नाम भारत के इतिहास में दर्ज हो जाता है। शेर शाह सूरी के बारे में एक एक लाइन रीड करके उसको समझते हैं। ओरिजिनली जैसे कि पहला वर्ड लिखा हुआ है फरीद, जो उसका ओरिजिनल नाम था। Farid, who later came to be called as Sher Khan and subsequently Sher Shah, was the son of a Jagirdar under the kingdom of Jaunpur. His father Hasan Khan held the Jagir of Sasaram in Bihar during the rule of Lodhis. Lodhi dynasty एक पश्तून, पठान या अफगान डायनेस्टी थी और जैसे ही लोधियों का राइज होता है तो बहुत सारे पश्तून, पठान या अफगानों को भी बड़ी-बड़ी जागीरें भारत में मिलना शुरू हो जाती। तो उन्हीं में से एक था हसन खान और उसी हसन खान को सासाराम की जागीर मिलती जो आज बिहार के वेस्ट में। और इसी जागीरदार के घर एक लड़के का जन्म होता है, फरीद खान।
अब फरीद खान वैसे तो एक जागीरदार का बेटा था, लेकिन बचपन से ही बहुत टैलेंटेड, इंटेलिजेंट और एम्बिशियस भी था। जौनपुर में रह के उसने अपनी एजुकेशन को पूरा किया था और फिर बाद में आके अपने फादर की जागीर को संभाला था। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये दौर पॉलिटिकल टर्मोइल का दौर था और साथ ही साथ शेर खान एम्बिशियस भी बहुत था। इस पॉलिटिकल टर्मोइल के दौर में शेर खान के एम्बिशन को बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ दिखाई देती, जिनमें एक अपॉर्चुनिटी थी बाबर की डेथ और हुमायूं का राइज। क्योंकि शेर खान समझ गया था कि हुमायूं में वो बात नहीं है, he is not a battlefield commander like his father. इसीलिए शेर खान ने बिहार और बंगाल के पठानों और राजपूतों को इकट्ठा करना शुरू किया और अपनी खुद की एक मिलिट्री स्ट्रेंथ बनानी शुरू करी, जिससे कि वो हुमायूं को मात दे सके और दिल्ली आगरा के ऊपर कब्जा कर सके और मुगलों को भारत से बाहर खदेड़ सके। तो शेर खान ने बिहार के राजपूतों और पठानों को इकट्ठा कर कर एक मिलिट्री फोर्स बनाई। इसी मिलिट्री फोर्स ने चौसा और बिलग्राम की लड़ाई में हुमायूं को डिफीट किया था। और हुमायूं की डिफीट होने के बाद शेर शाह सूरी ने अपने एक राजपूत कमांडर ब्रह्मादित्य गौड़ को यह कहा था कि हुमायूं के पीछे जाइए आप, और इतना पीछे जाइए कि उसको भारत से भागना पड़े। तो ये ब्रह्मादित्य गौड़ हुमायूं को चेस करते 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 पंजाब से अफगानिस्तान तक खदेड़ देता है और उसके बाद पूरे उत्तर भारत का कमांड और कंट्रोल शेर शाह सूरी के कब्जे में आ जाता है। और इसी के साथ शेर शाह, शेर खान अब शेर शाह सूरी के नाम से जाना जाता है। वैसे ओरिजिनल नाम इसका फरीद था, लेकिन बाद में इसका नाम शेर खान क्यों पड़ गया? क्योंकि एक बार इसने बिहार के गवर्नर बहार खान को एक शेर के हमले से बचा लिया था और बेयर हैंड में एक खंजर लेकर शेर को मार डाला था। इसके बाद बिहार के गवर्नर ने इसको ये टाइटल दिया था कि आज से तुम शेर खान के नाम से जाने जाओगे। और जब ये रूलर बना तो इसका कबीला जो सूर कबीला था, उस कबीले के नाम से इसने अपना टाइटल अज्यूम किया शेर शाह सूरी। क्या इसने किया जरा हम देखते हैं। After a gap of 14 years, Sher Shah succeeded in establishing the Afghan rule once again in India. क्योंकि 1530 में, 1500, सॉरी, 1526 में शेर खान, अ, 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में अफगान हार गए थे और दिल्ली आगरा लूज कर गए थे। लेकिन 1540 में शेर शाह की विक्ट्री के साथ ही अफगानों का रूल दिल्ली आगरा में दोबारा एस्टैब्लिश होता है। तो एक बड़ा अचीवमेंट था शेर शाह सूरी का। He defeated and conquered Malwa in 1542, which was followed by Chanderi. In Rajasthan, he led campaign against Marwar, Ranthambore, Nagaur, Ajmer, Merta, Jodhpur, Bikaner, and he defeated rebellious Afghans in Bengal. तो सबसे पहले रूल एस्टैब्लिश करने के साथ इन्होंने अपना मिलिट्री माइट फैलाना शुरू किया भारत में।
मालवा को जीत लिया, जो कि एक बहुत ही फर्टाइल और स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट एरिया था, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम को कनेक्ट करने वाला। साथ ही साथ पश्चिम में, दिल्ली के पश्चिम में जो राजपूत राजा थे वो हमेशा दिल्ली के एग्जिस्टेंस के लिए खतरा थे। तो उनके ऊपर कई हमले किए और उनके ऊपर कई हमलों को करके उनको कंट्रोल में लेके आया। उस इलाके को जीतकर अपने साम्राज्य में तो नहीं शामिल कर पाया कभी भी शेरशाह सूरी, लेकिन हाँ उसने अपना मिलिट्री माइट एस्टैब्लिश किया। जहां तक मारवाड़ का सवाल है, मारवाड़ के अंदर एक लड़ाई हुई थी, बैटल ऑफ सुमेल, जिसमें राव मालदेव राठौड़ के 20,000 योद्धाओं ने 80,000 की अफगान सेना के साथ में मुकाबला किया था और मुकाबला करके उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा दिया था। लेकिन किसी तरह अफगान इस लड़ाई को जीत गए थे। लेकिन इस लड़ाई को जीतने के बाद शेर शाह सूरी ने एक स्टेटमेंट दिया था और वो स्टेटमेंट दिया था, वो स्टेटमेंट मैं इस लड़ाई के नाम के आगे लिख रहा हूं क्योंकि उससे बनाकर कई बार क्वेश्चंस पूछे गए कि ये स्टेटमेंट किसने और कब और किस लड़ाई के कॉन्टेक्स्ट में दिया था। तो ये स्टेटमेंट शेरशाह सूरी ने सुमेल की लड़ाई के बाद दिया था कि for a handful of millet I was going to lose Hindustan. ये तो इंग्लिश में है, उन्होंने इंग्लिश में नहीं बोला था। उन्होंने कहा था कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं पूरा हिंदुस्तान खोने चला था। यानी कि हमला तो कर दिया था उन्होंने, लेकिन जब उनको रेजिस्टेंस देखने को मिला कि 20,000 राजपूत योद्धाओं ने ज़बरदस्त रेजिस्टेंस दिया और ऑलमोस्ट इस लड़ाई को जीत लिया था। पर जैसे कि आपको मैंने बताया कि बहुत बड़ी स्ट्रेंथ में हमला किया था शेरशाह सूरी ने, उसके पास तोपें भी बहुत अच्छी थी, रिसोर्सेज भी सारे थे, सीज क्राफ्ट के सारे अच्छे इंजन्स थे, इसीलिए उस लड़ाई को जीत तो गया। पर उसने ये कहा कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं पूरा हिंदुस्तान खोने चला था। बट फिर भी शेरशाह सूरी ने उत्तर भारत में अपने मिलिट्री माइट को इस्टेब्लिश कर दिया था। Now he turn towards Bundelkhand. अब वो बुंदेलखंड की तरफ मूव करता है क्योंकि अब उसको दक्षिण की तरफ आगे बढ़ना था हिंदुस्तान में और सूर एम्पायर को महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और फर्दर साउथ के अंदर फैलाना था। इसीलिए बुंदेलखंड के इलाके को जीतना बहुत ज़रूरी था। वो इलाका जो आज उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के एडजॉइनिंग एरियाज हैं। वहीं पर एक किला था, कालिंजर का किला, जहां पे एक बघेल राजपूत रूलर कीरत सिंह रूल किया करते थे।
और इनके किले की घेराबंदी के बाद भी एक घमासान लड़ाई होती। हालाँकि लड़ाई तो अफगान जीत जाते हैं, लेकिन इस लड़ाई के प्रोसेस में शेर शाह सूरी एक गोले की चपो, एक एक्सप्लोजन की चपेट में आने की वजह से बहुत बुरी तरह से घायल हो जाता है। और उसी घायल अवस्था में कुछ देर के बाद, लड़ाई खत्म होने के कुछ देर के बाद उसकी डेथ हो जाती है। तो शेर शाह सूरी एक बहुत कम समय तक शासन कर पाया, अपने मिलिट्री माइट को उसने फैलाया उत्तर भारत में। सारी बड़ी ताकतों के अगेंस्ट, ऑलमोस्ट सारी बड़ी ताकतों के अगेंस्ट उसने लड़ाई करी और जीत भी हासिल करी। अनफॉर्चुनेटली एक ऐसी लड़ाई में उसको मरना पड़ा, उसकी डेथ हो जाती। लेकिन फिर भी उसको इतना याद इसलिए किया जाता है क्योंकि उसने बहुत सारे रिफॉर्म्स किए थे, तो उसके कुछ रिफॉर्म्स के बारे में हम बात करते हैं। His first of all he made his government highly centralized. Sher Shah Suri एक ऐसा रूलर था जो जानता था कि अगर ताकत से शासन करना है तो केंद्रीकृत शासन करना होगा। अगर हमने सामंतों में शासन को बांट दिया, फ्यूडल लॉर्ड्स में, इक्तादारों में शासन को बांट दिया, तो वो कमज़ोर कर देगा एम्पायर को। इसीलिए शेर शाह सूरी ने सेंट्रल कंट्रोल को बहुत मजबूत रखा थ्रू आउट हिज रूल, जो कि एक इंपॉर्टेंट रिफॉर्म था administratively. Sher Shah's empire was divided in 47 सरकार, यानी कि प्रोविंसेस, यानी कि प्रांत। 47 प्रांतों में इसने अपने पूरे साम्राज्य को बांटा था। हर प्रांत का प्रमुख चीफ शिकदर हुआ करता था जो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करता था, और हर प्रांत के अंदर जो चीफ जज होता था उसे मुंसिफ कहा जाता था। ये दो इंपॉर्टेंट ऑफिसर होते थे जो मिलकर इसके एक एक प्रांत को गवर्न करते थे। फिर ये जो प्रांत होते थे ये फर्दर डिवाइडेड होते थे डिस्ट्रिक्ट्स में, जिसको सरकार कहा जाता था। ईच सरकार was divided into several pargana. अब हर डिस्ट्रिक्ट कई तहसीलों में डिवाइडेड होता था, तो उसको ये लोग परगना कहते थे। शिकदर जो कि एक मिलिट्री ऑफिसर भी होता था, आमिल अमीन जो कि एक लैंड रेवेन्यू ऑफिसर भी होता था, फोतेदार जो कि एक ट्रेजरर होता था, और कारकुन जो कि एक अकाउंटेंट होता था, वो हर परगने के अंदर लॉ एंड ऑर्डर से लेके रेवेन्यू कलेक्शन तक की जिम्मेदारी को संभालते थे और इस तरह एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत स्मूथली और सुचारू रूप से चलाया जाता था। Sher Shah had also improved the communication by laying four important highways, Sonargaon to Sindh, Agra to Burhanpur, Jodhpur to Chittor and Lahore to Multan. Sher Shah Suri अपनी सड़कों के निर्माण के लिए बहुत याद किया जाता है। एक तो जो पुरानी ग्रैंड ट्रंक रोड थी, जिसको बाद में अंग्रेजों ने नाम दिया था ग्रैंड ट्रंक रोड, जो कि उत्तर पश्चिम भारत को पूर्वी भारत से कनेक्ट करती थी।
पंजाब के फर्टाइल मैदानों को बंगाल के फर्टाइल मैदानों से मैदानों से कनेक्ट करती थी, तो जिसे बाद में अंग्रेज़ों ने ग्रैंड ट्रंक रोड का नाम दिया था। उस रोड को शेरशाह सूरी ने रिपेयर करवाया। रोड के दोनों किनारों पे दरख्त यानी कि पेड़ लगवाए। रोड में हर कुछ दूरियों पर बावड़ियाँ और कुएँ बनवाए, सरायें बनवाई जो हिंदुओं के लिए अलग सराय हों या और मुसलमानों के लिए अलग सराय हों। और इस तरह इसने कम्युनिकेशन सिस्टम को बहुत अच्छा बनाया। कई रीजनल इलाकों को भी कनेक्ट करने वाली सड़कें बनाई। तो इससे फ़ायदा शेरशाह सूरी को दो तीन होता था। पहला फ़ायदा शेरशाह सूरी को ये होता था इससे कि व्यापार बहुत अच्छा चलता था, क्योंकि सड़कें बहुत अच्छी बन गई तो व्यापारियों के लिए आसान होता था एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करके जाना, क्योंकि उनको सड़कों पे सिर्फ सड़क नहीं मिल रही थी, सुविधाएँ भी मिल रही थी। आरामदायक सफ़र बन रहा था। दोनों तरफ दरख्त थे, बीच में से मुसाफिर जाता तो गर्मी में छांव मिलती, बारिश में बारिश की बौछारें कम लगती, ठंड में ठंडी हवाएँ कम लगती। हर थोड़ी दूर पर बावड़ियाँ थी, पीने के लिए पानी हमेशा अवेलेबल होता। और इन सड़कों पे कई कस्बों का भी डेवलपमेंट शेरशाह सूरी ने करवा दिया। कई व्यापारियों को एनकरेज किया कि आप इन सड़कों के किनारे अपनी बस्तियाँ बसाओ, मुसाफिर आने जाने वाले आपसे माल खरीदेंगे ही खरीदेंगे, आपका व्यापार भी बढ़ेगा, मुसाफिरों को भी आसानी होगी। तो इससे क्या हुआ, व्यापारियों को बहुत प्रोत्साहन मिला, उनको बहुत मोटिवेशन मिला और व्यापार बढ़ने लग गया। तो पहला फायदा तो ये हुआ। दूसरा फायदा शेरशाह सूरी को ये हुआ कि इन्हीं सड़कों पे चल के उसकी आर्मी तेजी से एक इलाके से दूसरे इलाके में मूव कर सकती थी और अपने पूरे साम्राज्य के ऊपर फौजी नियंत्रण बना के रख सकती थी। तीसरा फायदा शेरशाह सूरी को ये होता है इन सड़कों की वजह से कि शेरशाह सूरी ने बहुत अच्छा पोस्टल सिस्टम डेवलप किया था कि भाई अगर मालवा से कोई खबर है जो दिल्ली तक पहुंचानी है तो एक सड़क मिलेगी, जिस सड़क के ऊपर एक के बाद एक घोड़ों पर चलकर मैसेंजर उस खत को लेके, उस चिट्ठी को लेके शेरशाह सूरी तक पहुंचा देंगे। तो इस तरह से शेरशाह सूरी ने अपने कम्युनिकेशन सिस्टम, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम और अपने कंट्रोल को मजबूत किया अपने एम्पायर में, जब उसने बहुत सारी सड़कें बनाई। जब इकोनॉमी मजबूत हुई, ज़्यादा व्यापार हुआ तो इकोनॉमी मजबूत हुई, इकोनॉमी मजबूत हुई तो पैसा ज़्यादा आया शेरशाह सूरी के पास, पैसा ज़्यादा आया तो बड़ी सेना बना सकता था, और बड़ी सेना मतलब कि बड़ा empire. He extended the Grand Trunk Road from Chittagong in the frontiers of province of Bengal in the northeast India to Kabul in Afghanistan in the far northwest of the country. Kabul से यानी कि अफगानिस्तान से आज के बांग्लादेश को कनेक्ट कर दिया इन्होंने एक रोड से। इसी को आगे चल के ग्रैंड ट्रंक रोड भी कहा गया।
Malik Mohammad Jaisi wrote the famous Hindi work Padmavat during his reign. Padmavat जो कहानी है अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ के ऊपर हमले की, कि किस तरह रानी पद्मिनी जौहर करती है, रावल रतन सिंह युद्ध करते हैं, और वो एक वीर गाथा जो मेवाड़ की लिखी गई थी, ये भी शेर शाह सूरी के दौर में ही मलिक मोहम्मद जायसी नाम के एक स्कॉलर ने लिखी थी। तो ये भी शेर शाह सूरी के पैटर्नेज में ही लिखी गई थी। He started building a new walled city in Delhi which later came to be known as Purana Qila. Delhi में पुराना किला है, ये शेर शाह सूरी के दौर का ही बनाया गया है। एक और चीज़ है जो शेर शाह सूरी की यहाँ पे मेंशन नहीं है, जो मैं मेंशन कर देता हूँ। He developed an effective Sher Shah Suri को इस बात की भी बहुत परवाह थी कि कहीं लॉ एंड ऑर्डर मेरे एम्पायर में डिस्टर्ब ना हो जाए, क्योंकि ये दौर पॉलिटिकल टर्माइल टर्मोइल का दौर था। कभी बाबर आ रहा है, कभी हुमायूं आ रहा है, तो कभी फिर शेर शाह आ गया है। तो कहीं ना कहीं जो रोग एलिमेंट्स होते हैं, जो एंटी सोशल एलिमेंट्स होते हैं, उनको एनकरेजमेंट था कि यार कोई सरकार तो टिक नहीं रही है एक भी आके, तो मनमर्जी की चलाओ, गुंडागिर्दी करो, लूट करो, डकैती करो, चोरियाँ करो। तो वो बढ़ गई थी कहीं ना कहीं भारत में। अब उसको कंट्रोल करने के लिए शेर शाह सूरी ने ऑर्डर पास किया कि अगर किसी इलाके में कोई क्राइम हो गया और वहाँ के लोकल कोतवाल ने, पुलिस ऑफिसर ने उस क्रिमिनल को नहीं पकड़ा, तो फिर उस लोकल पुलिस ऑफिसर से क्राइम का कॉम्पनसेशन लिया जाएगा। अब लोकल पुलिस ऑफिसर्स बहुत दबाव में आ गए और उनको ज़्यादा काम करना पड़ा। उन्होंने अपनी पेट्रोलिंग बहुत मजबूत कर दी सारे इलाकों में कि पेट्रोलिंग इतनी मजबूत रखो कि क्राइम हो ही ना, क्योंकि अगर क्राइम हो गया और क्रिमिनल भाग गया तो हमको कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। पहले तो क्राइम हो गया, फिर क्रिमिनल को ढूंढो और कभी वो भाग गया तो फिर कॉम्पनसेशन दो। तो इस सब चक्करों में ना पड़े, इससे अच्छा पेट्रोलिंग इतनी मजबूत की जाए पुलिस की कि कहीं कोई क्राइम होने ही ना पाए। और इससे ड्रास्टिकली पूरे एम्पायर के अंदर लॉ एंड ऑर्डर फटाफट कंट्रोल में आ गया। तो इन सारे रिफॉर्म्स से शेर शाह सूरी ने अपने एम्पायर को मजबूत बनाया, ना सिर्फ एम्पायर को बड़ा बनाया बल्कि अपने एम्पायर को मजबूत भी बनाया। शेर शाह सूरी ने वैसे तो शेर शाह सूरी एक सुन्नी मुस्लिम रूलर था, लेकिन शेर शाह सूरी अपने हिंदू सब्जेक्ट्स को लेकर भी टॉलरेंट था।
हुमायूं के अगेंस्ट भी जो उसने लड़ाइयाँ लड़ी थी उसमें राजपूतों का बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था। जो बिहार के राजपूत थे या बंगाल के राजपूत थे उनका बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था। और साथ ही साथ शेरशाह सूरी ने जब दिल्ली आगरा को कॉन्कर किया तो अपने एडमिनिस्ट्रेशन में भी बहुत बड़े नंबर्स में हिंदुओं को अपॉइंट किया, जो बेहतर समझते थे संस्कृति को, जो बेहतर समझते थे कॉमन लोगों को, उनकी प्रॉब्लम्स को, और इसीलिए बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर साबित हो रहे थे तुर्कों या अफगानों के मुकाबले। तो शेरशाह सूरी ने इस बात को भी समझा कि फौजी तौर पे तो तुर्कों और अफगानों का यूज़ किया जा सकता है, लेकिन ये इतने अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स नहीं साबित होते हैं, और इसीलिए हिंदुओं को बड़े नंबर्स में उसने एडमिनिस्ट्रेशन की पोजीशंस दी थी। शेरशाह सूरी के बाद में आगे चल के जब अकबर रूल करता है तो अकबर शेरशाह सूरी की इसी पॉलिसी को बिल्कुल आगे फॉलो करता है। इनफैक्ट अकबर जो हुमायूं का बेटा था, और शेरशाह सूरी और हुमायूं तो जानी दुश्मन थे, लेकिन फिर भी अकबर ने अपने फादर की नहीं बल्कि अपने फादर के जानी दुश्मन शेरशाह सूरी की पॉलिसीज को आगे बढ़ाया। तो ऐसी इफेक्टिव पॉलिसीज थी शेरशाह सूरी की और रैशनल पॉलिसीज थी। शेरशाह सूरी की डेथ के बाद में अकबर का राइज होता है, क्योंकि शेरशाह सूरी की डेथ के बाद उसका बेटा इस्लाम शाह सूरी आता तो है, रूल तो करता है 1552 तक, बट उसकी डेथ हो जाती है। उसकी डेथ के बाद एक कमज़ोर रूलर आता है सूर डायनेस्टी में, जिसका नाम होता है आदिल शाह सूरी, जिसको ज़्यादातर इतिहासकारों ने इज्जत नहीं दी है अपने लिटरेचर में और उसे अदला लिखा है कि अदला आता है उसके बाद रूल करने के लिए, और अदला कमज़ोर होता है। अदला अपने कमांडर्स के दम पर रूल कर रहा था और उन्हीं में एक कमांडर होता है हेमू, जिसका नाम हेमचंद्र विक्रमादित्य के तौर पे भी मशहूर है। तो ज़रा देखें कि उस समय क्या कंडीशंस होती है, क्या, अ, ड्रामा होता है जिसके थ्रू एकदम से सूर डायनेस्टी का ड्रॉप हो जाता है और दोबारा अकबर का राइज हो जाता है। तो बहुत सारा टर्मोइल यहाँ पे हमको देखने को मिलता है। Nasiruddin Humayun succeeded in taking back Delhi and Agra after the weakening of Sur Empire. Sher Shah Suri की डेथ 1552 में इस्लाम शाह सूरी की डेथ हुमायूं को मोटिवेट करती है। ईरान के शाह तहमस्प से मदद लेके हुमायूं अफगानिस्तान को जीत लेता है 1552 में, और 1555 तक आते आते वो दोबारा दिल्ली और आगरा पे हमला करके अफगानों को यहाँ से खदेड़ के दोबारा मुगल झंडा लहरा देता है। It created another opportunity for Sur general Hemchandra और Hemu. He took back Delhi. अच्छा, लेकिन क्या होता है इस बीच, Humayun died in 1556 falling off the stairs. तो हुमायूं आ तो गया वापस, हुमायूं ने आने के बाद दिल्ली और आगरा को जीत भी लिया, लेकिन इससे पहले कि वो कंसोलिडेशन कर पाता, अपनी लाइब्रेरी दीन पनाह नाम के उस फोर्टिफाइड टाउन की अपनी एक लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिरकर वो इतनी बुरी तरह से घायल हो जाता है कि 3 दिन बाद उसकी डेथ हो जाती। एक बार फिर अफगानों के लिए अपॉर्चुनिटी होती है और अफगानों का अफगानों का कमांडर जिसका नाम होता है हेमचंद्र या हेमचंद्र विक्रमादित्य, जिसका नाम होता है हेमचंद्र विक्रमादित्य, वो इस अपॉर्चुनिटी को सेंस करके हमला करता है दिल्ली और आगरा में आदिल शाह सूरी की तरफ से। लेकिन वो हरा देता है तरदी बेग को, जो कि मुगल गवर्नर होता है, और एक बार फिर दिल्ली और आगरा के ऊपर अफगानों का कब्जा हो जाता है। इसी दिल्ली में हेमचंद्र सिंहासन पे बैठता है और विक्रमादित्य का ऑनोरिफिक टाइटल अज्यूम करता है। और अब वो एक प्लान बनाता है कि अब वो नॉर्थवर्ड्स मूव करेगा और नॉर्थवर्ड्स मूव करके मुगलों को पंजाब से पीछे खदेड़ कर अफगानिस्तान तक भेज देगा, ताकि दोबारा कभी वो भारत में घुसने ना पाए। तो वो एक मैसिव आर्मी को मोबिलाइज करता है नॉर्थ की तरफ। उधर हुमायूं की डेथ के बाद दिल्ली और आगरा हाथ से निकल जाने से मुगल सदमे में थे और कमजोर भी थे, लेकिन बैरम खान यहाँ पे एक चांस लेता है और एम्परर अकबर यानी कि, अ, हुमायूं के बेटे जलालुद्दीन को पंजाब के कलनौर में रूलर डिक्लेयर कर देता है, अगला बादशाह डिक्लेयर कर देता है और उसके लीडरशिप में आगे बढ़ाता है मुगल फोर्स को, एक चांस लेता है। और यहाँ पे होती है पानीपत के मैदान में दूसरी लड़ाई और एक बार फिर मुगलों और अफगानों के बीच में लड़ाई होती है। Bairam Khan, a loyal of Humayun, crowned young Jalaluddin Akbar as the next ruler in Kalnaur of Punjab and marched to take on Hemu in the second battle of Panipat. Hemu had stronger forces and was on the verge of a victory, but a lucky arrow for Mughal struck in his eye and he was badly injured, taken captive and beheaded. Thus, the Afghan resistance to the Mughal finally ended. बड़ा ड्रामा होता है पानीपत की दूसरी लड़ाई में। हेमू की सेना ज्यादा ताकतवर थी और फेवरेट थी, मुगल सेना कमजोर थी and was likely to be defeated. लेकिन बैरम खान के सैनिकों का, तीरंदाजों का एक तीर लड़ाई की शुरुआत में ही हेमू की आँख में आके लग जाता है और जिससे हेमू बुरी तरह घायल हो जाता है। उस घायल हेमू को मुगल पकड़ लेते हैं, प्रिजनर ऑफ वॉर बना लेते हैं और वहीं बैटलफील्ड से कुछ किलोमीटर्स पीछे ले जाके उसका गला काट देते हैं। उसके गले को भाले की नोक में घुसा के युद्ध भूमि में दुश्मन की सेना यानी कि अफगानों को दिखाया जाता है कि तुम्हारा कमांडर ये रहा, मर गया है, गला कट चुका है और अब ये ट्रॉफी है हमारी, जिसको देखकर अफगान सेना में भगदड़ मच जाती है और इसी के साथ पानीपत की दूसरी लड़ाई मुगल जीत जाते हैं। और यहीं से अकबर का एस्टैब्लिशमेंट होता है एक रूलर के तौर पे। और फिर अब हम बात करते हैं कि अकबर के क्या अचीवमेंट्स थे, कैसी उसकी लाइफ रही थी। अकबर Was one of the greatest monarch of the Mughal dynasty. He was the son of Humayun and Hamida Bano Begum. इनकी मदर एक पर्शियन लड़की थी और हुमायूं तो एक चगताई तुर्क था ही। Born at Amarkot in 1542 CE Christian era या common era, when Humayun fled to Iran, young Akbar was captured by his uncle Kamran, but he was treated well. तो ये तो मैंने आपको बता दिया है कि जब कामरान और हिंदाल हुमायूं के पीछे पड़े होते हैं तो हुमायूं तो बच जाता है, लेकिन अकबर, उसकी फोस्टर मदर माही मंगा, ये सब पकड़े जाते हैं। और इनके पकड़े जाने के बाद में फॉर्चुनेटली अकबर के पॉइंट ऑफ व्यू से उसके साथ अच्छा ट्रीटमेंट होता है और उसका अपब्रिंगिंग कंधार में होता है। लेकिन इससे एक नुकसान होता है अकबर को, पता नहीं वो नुकसान था या फ़ायदा था, जो भी बात थी वो, अकबर ज़िंदगी भर के लिए अनपढ़ रह जाता है। भाई जैसे आप इस स्क्रीन पे लिखी हुई चीज़ों को पढ़ सकते हो, वैसे अकबर नहीं पढ़ सकता था। इसलिए नहीं कि उसको इंग्लिश नहीं आती थी, इसीलिए क्योंकि उसको फ़ारसी, इंग्लिश, हिंदी कुछ भी नहीं आती थी, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स से दूर रहा था। जो औरत उसको पाल रही थी वो खुद अनपढ़ थी, तो जो अनपढ़ औरत उसको पाल रही थी अनफॉर्चुनेटली वो उसको पढ़ाई के लिए मोटिवेट नहीं कर पाई। ऐसा नहीं था कि अकबर की पढ़ाई के लिए कोशिशें नहीं की गई होगी, की गई थी उसकी पढ़ाई के लिए कोशिश, लेकिन अकबर को पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं था। ज़्यादातर बच्चों को नहीं होता, अकबर को भी इंटरेस्ट नहीं था पढ़ाई में। ज़्यादातर समय अकबर का अपनी उम्र के लड़कों के साथ में अफ़गानिस्तान के कंधार के पहाड़ों में घूमते हुए निकलता था। कहीं मछली पकड़ते थे, कहीं परिंदों को मार रहे होते थे। बस यही करने में अकबर का बचपन निकला, जिसको हम अदरवाइज आवारागर्दी कहते हैं। लेकिन उसी आवारागर्दी की प्रोसेस में अकबर टफ बनता है। पहाड़ों में चढ़ना, पहाड़ों में उतरना, शिकार करना, तो कहीं ना कहीं उसका कुछ कैरेक्टर वहाँ पे बिल्ड हो रहा था, भले ही वो अनएजुकेटेड रहा था, लेकिन हाँ नेचर के क्लोज रह के और इस तरह के एडवेंचरस एक्टिविटीज़ का हिस्सा बन के कुछ अलग ही करने के लिए उसका एक कैरेक्टर बिल्ड हो रहा था, उसको चीज़ों की समझ बेहतर होती जा रही थी। अब He became the emperor after the second battle of Panipat in 1556. But due to his young age, he ruled under the control of Bairam Khan in 1560. He ordered Bairam Khan to retire and set out for Hajj pilgrimage. अब हुमायूं की, अब हुमायूं वापस आता है 1552 में और काबुल कंधार को जीतता है। अकबर से रीयूनियन होता है हुमायूं का, फिर अकबर को लेकर आगे वो बढ़ता है, दिल्ली आगरा जीत लेता है, सब कुछ बढ़िया चल रहा था यहाँ पे, लेकिन हुमायूं की डेथ हो जाती है, followed by the second battle of Panipat. और सेकंड बैटल ऑफ पानीपत में बैरम खान जीत जाता है। इस लड़ाई से पहले ही बैरम खान डिक्लेयर कर चुका था कि भाई अगले बादशाह अकबर होने वाले हैं।
तो अब अकबर बादशाह तो बन जाता है, लेकिन अकबर अभी सिर्फ 14 साल का था, इसीलिए अकबर को अक्ल नहीं थी कि किस तरह से रूल किया जाए। और बैरम खान अपने नियंत्रण में, अपने कंट्रोल में लेकर पूरे राज्य शासन व्यवस्था को चलाता है 4 साल तक। लेकिन 4 साल बाद जब अकबर बड़ा हो जाता है तब उसको बैरन, बैरम खान का कंट्रोल एक इंटरफेरेंस की तरह लगने लगता है और वो एक बादशाह होने के हैसियत से, अधिकार से ये आदेश देता है बैरम खान को कि बस खान बाबा अब आप रिटायर हो जाओ और रिटायर होकर आप हज पिलग्रिमेज पे चले जाओ। अब बादशाह की बात मान के बैरम खान को भी पिलग्रिमेज पे जाना पड़ता है, लेकिन पिलग्रिमेज पे जाने की प्रोसेस में ही बैरम खान को कुछ अफगान गुजरात में पकड़ लेते हैं, पाटन में, और उसकी हत्या कर देते हैं। तो इस तरह बैरम खान का कैरेक्टर का एंड होता है, जिसने mughal empire के एस्टेब्लिशमेंट में बहुत ही ज़्यादा क्रूशल रोल प्ले किया था। लेकिन अभी भी अकबर पूरी तरह से इंडिपेंडेंटली रूल नहीं कर पा रहा था, क्योंकि अकबर के सामने अभी भी दबाव था उसकी फोस्टर मदर माहिम अंगा का, जिसने अकबर को पाल पोस के बड़ा किया था जब अकबर अपने पेरेंट्स से सेपरेट हो गया था बहुत ही कम एज में। But for a brief period of time he also came under the control of his foster mother Mahim Anga and foster brother Adham Khan. Mahim Anga का जो बायोलॉजिकल सन था उसका नाम अधन, अधम खान था। But the over ambitious Adham Khan tried to kill Akbar and in return he was himself killed. Thus the petticoat government phase, ये जो पेटीकोट गवर्नमेंट फेज है ये 1560 से लेके 1562 के बीच में चलता है, क्योंकि जब तक बैरम खान जिंदा था वो किसी की नहीं चलने देता था, लेकिन जब बैरम खान चला गया तो इस तरह के लोगों ने अकबर को कंट्रोल करना शुरू किया। अधम खान जो अकबर का फोस्टर ब्रदर था, माहिम अंगा का बेटा था, अकबर के साथ ही खेल के बड़ा हुआ था, शराब के नशे में अकबर की हत्या करने के लिए चला जाता है, लेकिन पकड़ा जाता है और पकड़े जाने के बाद अकबर उसे ही मरवा देता है। और इसी के साथ माहिम अंगा का जो पेटीकोट गवर्नमेंट अकबर के ऊपर इंपोज किया हुआ था उसका एंड होता है। और अब अकबर फ्रीली रूल कर सकता था, अपनी मर्जी से पॉलिसी मेकिंग कर सकता था। जब अकबर को पॉलिसी मेकिंग करनी पड़ी अपनी मर्जी से, या उसको मौका मिला पॉलिसी मेकिंग करने का, तो जो सबसे पहला स्टेप लिया उसने, वो पहला स्टेप था भारत के लोगों को और भारत के भारतीय योद्धाओं को अपने साथ में जोड़ने का। और यहीं पे अगला पॉइंट आता है the Rajput policy of Akbar. The Rajputs were political and military leader of the Hindus.
अकबर ये बात जानता था कि शायद फौजी ताकत के दम पर हम एक बड़ा एम्पायर तो बना सकते हैं, लेकिन उस एम्पायर को कायम नहीं रख सकते हैं अगर हम स्थानीय लोगों को, हिंदुओं को अपने साथ नहीं मिलाते, क्योंकि इतने साल से जो मुस्लिम रूल उत्तर भारत में चल रहा था, इस पूरी प्रोसेस में कभी भी लोकल हिंदुओं ने मुसलमान रूलर्स को अपना नहीं माना था, क्योंकि मुसलमान रूलर्स ने भी हिंदू जनता को अपना नहीं माना था। आखिर मुसलमान रूलर्स हिंदू जनता से जजिया वसूल करते थे, तीर्थ यात्रा के ऊपर टैक्स वसूल करते थे, तो कैसे हिंदू उन मुसलमान रूलर्स को अपना मान लेते? और इसीलिए ये बैरियर इन दोनों के बीच में हमेशा बना हुआ था। अकबर जानता था कि अगर हमको जीत हासिल करके लंबे समय तक रूल करना है तो इनको साथ में जोड़ना ही होगा, और उसका सबसे अच्छा तरीका था राजपूतों को अपने साथ जोड़ लेने का, क्योंकि राजपूत ही हिंदुओं के पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडर्स हुआ करते थे। साथ ही साथ अकबर को राजपूतों पर विश्वास भी था। भाई अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था ना, जो खुद एक राजपूत किंगडम था, जो खुद एक राजपूत फोर्ट्रेस था। जब हुमायूं की मदद किसी ने भी नहीं करी, जब एक सुन्नी मुसलमान शेर खान ने हुमायूं की जान को लेने की पूरी कोशिश करी, हुमायूं के अपने भाइयों ने हुमायूं की हत्या करने की कोशिश करी, ऐसे में हुमायूं की मदद किसने करी? मालदेव राठौड़ ने करी या राणा वीरसाल ने करी, जो कि राजपूत थे। तो वैसे भी अकबर को, अकबर जानता था कि हिस्टोरिकली भी राजपूतों के साथ एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, एक खानवा की लड़ाई को अगर छोड़ दिया जाए तो, क्योंकि खानवा की लड़ाई की वजह रिलीजियस नहीं पॉलिटिकल थी। वो तो बाबर ने अपनी सेना को मोटिवेट करने के लिए उस लड़ाई को जिहाद बोल दिया था, लेकिन एक्चुअली वो जिहाद जैसा कुछ बात नहीं थी वहाँ पे, वो सिर्फ पॉलिटिकल मोटिव्स को पूरा करने के लिए लड़ी गई लड़ाई थी। तो उस लड़ाई को अगर छोड़ दिया जाए तो अदरवाइज राजपूतों और मुगलों के बीच में अब तक ठीक-ठाक रिलेशन रहा था। रानी कर्णावती ने हुमायूं से मदद मांगी थी, हुमायूं शायद इमीडिएटली मदद नहीं कर सका था, लेकिन बाद में आता भी है मदद करने के लिए और गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह को डिफीट करता है, जिससे मेवाड़ के ऊपर कहीं ना कहीं दबाव कम होता है। तो इसीलिए अकबर को पता था कि राजपूत बहुत अच्छे एलाइज साबित हो सकते हैं, जो लड़ना बहुत अच्छे से जानते थे, जिनको लड़ने का बड़ा शौक भी था, जो बड़े बहादुर थे और ट्रस्टवर्दी थे। सबसे बड़ी बात ये थी क्योंकि अफगान मुगलों को अपना दुश्मन ही मानते थे। कहीं ना कहीं पानीपत की पहली दूसरी लड़ाई में मुगलों ने अफगानों को ही तो हराया था, उसके बाद ही दिल्ली आगरा के ऊपर उनका कंट्रोल हुआ था। तो इसीलिए अकबर के मन में अफगानों को लेकर हमेशा एक शक था।
कि शायद मौका मिलने पर ये मुझे मार सकते हैं या मेरे खिलाफ रेबेलियन कर सकते हैं, लेकिन अगर राजपूतों से दोस्ती कर ली जाए तो ये दोस्ती बहुत लंबे समय तक निभाएंगे। और इसीलिए हुमायूं ने राजपूतों की, सॉरी, अकबर ने राजपूतों के प्रति एक अलग ही नीति बना ली, क्योंकि वो ये भी जानता था कि अगर राजपूत साथ में हो लिए तो राजपूतों के साथ में हिंदू जनता का भी सपोर्ट मिल जाएगा, और हिंदू जनता का जब सपोर्ट मिल जाएगा तो फिर एक बहुत ही मजबूत एम्पायर हम कायम कर सकते हैं। अब इस काम को करने के लिए अकबर को भी अपने अंदर कई बदलाव करने पड़े, कई पॉलिसीज कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ी। जरा एक एक लाइन अपन इसकी पढ़ते हैं। Akbar had a thorough understanding of the Rajput character. The Rajputs proved true to their words and were capable of wielding a sword with great dexterity and precision. जैसे कि मैंने आपको बताया कि विश्वास पात्र थे और युद्ध में बहुत, युद्ध कौशल में बहुत माहिर थे। The Rajput kings who accepted the supremacy of Mughal Empire should be honored. They should also be appointed on high posts in the Mughal Empire so that they might be so that they might be made obedient to the Mughal Empire. सीधा सा इनका पॉलिसी थी कि भाई जो भी राजपूत राजा हमारे साथ दोस्ती करेंगे उन राजपूत राजाओं का सम्मान किया जाएगा, ऊंचे ओहदे दिए जाएंगे उनको। Those Rajput kings who intended to measure swords with the Mughals should be brought to subordination with the help of military power. अगर कोई राजपूत राजा नहीं कर रहा है दोस्ती तो उसके विरुद्ध युद्ध किया जाए और युद्ध करके उसको नियंत्रण में लाया जाए। In case they accepted the supremacy, और हारने के बाद उनको फिर अवसर दिया जाएगा कि क्या अब आप हमारी दोस्ती को स्वीकार कर रहे हो, हमारी ओवरलॉर्डशिप को स्वीकार कर रहे हो, और अगर वो मान जाते हैं they should be pardoned and honoured by giving suitable respect. तो अगर ऐसे राजपूत राजा जिन्होंने अकबर से युद्ध भी किया पर हार गए और हारने के बाद भी उन्होंने अकबर की दोस्ती स्वीकार कर ली तो भी उनका रिस्पेक्ट किया जाएगा और उनको ऊंचे पद दिए जाएंगे। The royal authorities should not make any interference in the customs, social traditions and rituals of the Rajputs. यानी कि उनको पूरी अपने दरबार में पूरी धार्मिक आज़ादी दी गई कि वो पूरी तरह से अपने धर्म को निभा सकते हैं, उसका पालन कर सकते हैं। They should pay proper regards to the pride and prestige of the Rajputs. राजपूतों को अपना आत्मसम्मान बहुत ज़्यादा प्यारा था और इसीलिए अकबर का आदेश था कि किसी भी सूरत में उसको हर्ट ना किया जाए ताकि वो लंबे समय तक हमारे मजबूत एलाइज बनते रहें। और एक और लाइन जो बहुत थोड़ी नीचे लिखा गई जो आपको दिख नहीं रही है उसको मैं रीड करके बता देता हूँ कि Akbar also entered into matrimonial relations with the Rajputs.
कई राजपूत घरानों की राजकुमारियों के साथ उन्होंने विवाह भी किया और उसके पीछे वजह ये थी कि अकबर ये जानता था कि अगर राजपूत राजकुमारियों से उसने विवाह कर लिया तो ये वैवाहिक संबंध जब स्थापित होगा किसी राजपूत घराने से तो उस घराने की लॉयल्टी अकबर के लिए हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगी। और यही तो अकबर चाहता था, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करता था कि कई राजपूत राजकुमारियों से वो विवाह कर ले, जिससे हर राजपूत राज, राजघराना अकबर के प्रति, मुगलों के प्रति लॉयल हो जाए। और कई राजपूत राजघराने की रानियों राजकुमारियों ने अकबर से विवाह किया भी, जिसके चलते उनकी लॉयल्टी भी अकबर को मिली और इसीलिए मुगल और राजपूत अलायंस बहुत मजबूत बना। और जब ये इतना मजबूत अलायंस बन गया तो एक एक करके बहुत सारी विक्ट्रीज अचीव करता गया अकबर। अकबर ने सबसे पहले मालवा को जीता, जहां पे उसने बाज बहादुर को डिफीट किया, जो कि एक अफगान था। अकबर ने गोंडवाना को 1564 में जीता, जहां पे उसने रानी दुर्गावती को डिफीट किया, जो कि गोंडों की रानी थी। वैसे तो वो एक राजपूत राजकुमारी थी बघेल वंश की, लेकिन उसकी शादी गोंड राजाओं में हुई थी और इसीलिए वो उन गोंड राजाओं के किंगडम को डिफेंड करती है अकबर की 1564 के हमले में। दो लड़ाइयाँ होती, पहली वो जीत जाती है, लेकिन दूसरी लड़ाई में उनको हार का सामना करना पड़ता है। In the face of being captured by the enemy, in the possibility of being captured by the enemy, she chose death before dishonour. दुश्मन के हाथ में पड़ने से बेहतर उसने अपने आप को ख़त्म कर लेना माना और इस तरह उन्होंने वीर गति को प्राप्त किया, लेकिन मुगलों ने उनके राज्य को प्राप्त कर लिया और मुगलों का राज्य पूरी तरह से फैल जाता है सेंट्रल इंडिया। जो सेंट्रल इंडिया के आपको हाईलैंड्स दिखाई दे रहे हैं, मध्य भारत का जो ये इलाका है पहाड़ों से भरा हुआ है, विंध्याचल के पहाड़, कैमूर के पहाड़, सतपुड़ा के पहाड़, मालवा का पठार। तो ये जो पूरा रीजन है सेंट्रल इंडिया का, ये सेंट्रल इंडिया का रीजन मालवा और गोंडवाना की लड़ाई के साथ ही अकबर के कंप्लीट कंट्रोल में आ जाता है। अब इसके बाद ही अकबर का अगला एक्सपीडिशन होता है मेड़ता में। मेड़ता जो कि राजस्थान के सेंटर में था, यहाँ पे अकबर हमला करके यहाँ पे जो राठौड़ वंश रूल करता था उनको डिफीट करता है। उनके रूलर जयमल थे, जिन्होंने आगे चल के फिर अकबर से चित्तौड़ के डिफेंस में एक बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई करी थी। लेकिन उस समय मेड़ता में जय जयमल को, राव जयमल को हारना पड़ता है और मेड़ता की कॉन्क्वेस्ट होती है। मेड़, मेड़ता की कॉन्क्वेस्ट से अकबर को ये एडवांटेज मिलता है कि पूरे राजपूताना में उसको एक्सेस मिल जाता है।
जो आज का राजस्थान है उसके सेंटर में है मेड़ता। तो वहाँ पे अगर मुगल्स ने अपना मजबूत मिलिट्री बेस बना लिया तो राजपूताना के हर एरिया में मिलिट्री ऑपरेशन इजीली कर सकते थे, इसलिए मेड़ता को वो जीतता है पंद्रह में ही। फिर उसके बाद अगला अगला हमला वो मेवाड़ के अंदर करता है और मेवाड़ को भी जीत लेता है। मेवाड़ की बड़ी घमासान लड़ाई होती है। मेवाड़ के रूलर होते हैं राणा उदय सिंह, जो अकबर के हमले से पहले ही अपने राजकुमारों के साथ में किला छोड़ के चले गए थे, क्योंकि उन्हीं के अपने ऑफिसर्स ने उनको कहा था कि इस घेराबंदी में अगर आप ख़त्म हो गए, आपके राजकुमार ख़त्म हो गए, तो मुग़लों के खिलाफ लंबी लड़ाई हम नहीं लड़ पाएंगे। तो एक किला तो हम लड़ा लेंगे मुग़लों से, लेकिन आप अपने आप को बचाओ और अरावली के पहाड़ों में जाके शेल्टर ले लो, जहां मुग़ल अब तक पहुंच नहीं सके आसानी से। तो राणा उदय सिंह और उनके राजकुमार, जिनमें प्रताप भी शामिल थे, वो निकल जाते हैं उस समय उस किले से और अरावली के पहाड़ों में शेल्टर लेते हैं और चित्तौड़ के किले को डिफेंड करते हैं जयमल और फत्ता, जयमल सिंह राठौड़ और फतेह सिंह सिसोदिया, ये दोनों मिलके मेवाड़ के इस किले को डिफेंड करते हैं। आठ महीने तक मुगल सेना को सक्सेस नहीं मिलती, बट अनफॉर्चुनेटली आठ महीने बाद अकबर की चलाई हुई एक गोली राव जयमल को आके लग जाती है और जयमल की डेथ होती है और जयमल की डेथ के साथ ही मेवाड़ के इस किले का फॉल होता है। किला जीतने के बाद मुगल सेना किले के अंदर घुसती है और तीस हजार सिविलियंस को बुरी तरह स्लॉटर करती है। एक बहुत गहरा घाव दे जाती है मेवाड़ की जनता के ऊपर और सबसे इंपॉर्टेंट प्रताप के ऊपर। वो प्रताप जो आगे चल के महाराणा प्रताप के नाम से जाने गए, जो कभी भी इस बात को नहीं भूलते कि इस घेराबंदी को जीतने के बाद मुगलों ने तीस हजार सिविलियंस को बुरी तरह से मारा था। वो सिविलियंस जो महाराणा प्रताप की प्रजा थी, और इसीलिए महाराणा प्रताप के मन में हमेशा मुगलों के लिए नफरत रही और मेवाड़ को आज़ाद कराने की हमेशा उनकी चाहत रही, जिसके लिए उन्होंने लड़ाई भी लड़ी, चाहे वो हल्दी घाटी की लड़ाई हो या दिवेर की लड़ाई हो, हमेशा बहादुरी से लड़ाई करी, छापा मार यानी कि हिट एंड रन टैक्टिक्स का यूज़ किया, मेवाड़ के पहाड़ी इलाकों का फ़ायदा उठा के। इसमें भामाशाह नाम के एक जैन व्यापारी ने भी महाराणा प्रताप की बड़ी मदद करी और इस तरह इन लोगों ने मिलके मेवाड़ से आगे चल के मुगलों को खदेड़ दिया। सिर्फ कुछ बड़े किले थे जो मुगलों के पास रह गए, जैसे चित्तौड़गढ़ का किला, लेकिन बाकी सारे छोटे किले, पहाड़ी इलाके पूरी तरह से राजपूतों ने अपने कंट्रोल में वापस ले लिए थे। लेकिन 1568 में अकबर ने एक बड़ा एक्सपीडिशन मेवाड़ में करके कुछ हिस्सा जीत लिया था।
Conquest of Ranthambore in 1569, eastern Rajasthan के इलाके में ही रणथंबोर की रियासत थी जिसको चौहान रूल किया करते थे। सूरजन हाड़ा जो उस समय उस वहाँ के रूलर थे, वो भी 2 से 3 महीने तक अकबर की किले की घेराबंदी का मुकाबला करते हैं, लेकिन फिर अकबर के, अ, अकबर के मैसेंजर्स उनको आके कहते हैं कि अगर आप सरेंडर कर दो तो हम आपका पूरा रिस्पेक्ट करेंगे, आपकी प्रजा को भी नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। तो अपनी प्रजा को बचाने के लिए सूरजन हाड़ा भी सरेंडर करते हैं और इस तरह रणथंबोर के इलाके में भी मुगलों का कंट्रोल इस्टेब्लिश होता है। कॉन्क्वेस्ट ऑफ गुजरात इन 1572, गुजरात का वेल्दी इलाका भी अब ये जीत चुके थे 1572 तक आते आते, जिससे उत्तर भारत के विदेश व्यापार के ऊपर, उत्तर भारत और पश्चिमी भारत के विदेश व्यापार के ऊपर मुगलों का कंट्रोल इस्टेब्लिश हो गया था। और ये बहुत ज़रूरी था क्योंकि मुगलों को पैसे की भी बहुत रिक्वायरमेंट थी। वैसे तो उनके पास में ये वाला एरिया पहले से ही था, पंजाब के एरिया में मुगल पहले ही डोमिनेंट थे। ये पंजाब का एरिया है, इस पंजाब के एरिया में मुगल पहले ही डोमिनेंट थे। ये जो पूरे फर्टाइल बेल्ट्स हैं, इस पूरे फर्टाइल बेल्ट्स में मुगल्स का डोमिनेशन ऑलरेडी सेटअप था। तो यहाँ से अच्छा खासा रेवेन्यू उनको मिल ही रहा था। अब गुजरात भी मिल गया तो फॉरेन ट्रेड से भी बेनिफिट वो होने लग गए। कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल इन 1575, बंगाल को जीत लिया। ये भी बहुत ज़्यादा फर्टाइल एरिया था, तो यहाँ से भी बहुत ज़्यादा रेवेन्यू मिलता था। सिल्क का बहुत अच्छा कल्टीवेशन होता था इस एरिया के अंदर। कॉन्क्वेस्ट ऑफ काबुल इन 1585, काबुल के इलाके जीत के खैबर के दर्रे अपने पकड़ में कर लिए कि जहाँ से कोई हमलावर घुस के बार-बार हमले ना कर सके। तो ये अचीवमेंट भी हासिल कर लिया। काबुल का इलाका समवेयर अराउंड here is Kabul. Conquest of Balochistan in 1586, ये जो पाकिस्तान का वेस्टर्न हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, पाकिस्तान के इस वेस्टर्न हिस्से को बलूचिस्तान कहा जाता है क्योंकि बलूच ट्राइब यहाँ पे रहती है, इसलिए इसको बलूचिस्तान कहा जाता है। वैसे तो यहाँ पे पश्तून बहुत ज़्यादा रहते हैं, बट फिर भी इसको बलूचिस्तान कहा जाता है। इसको भी अकबर ने जीत लिया। कॉन्क्वेस्ट ऑफ कश्मीर इन 1589, यूसुफ शाह चक को डिफीट करके कश्मीर के पश्चिमी हिस्से पर भी अकबर ने अपना कंट्रोल स्टैब्लिश कर लिया। भाई जम्मू से लेके श्रीनगर तक के इलाके अकबर के कंप्लीट कंट्रोल में आ जाते हैं। कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध इन 1591, ये जो बीच में एरिया दिख रहा है आपको, ये सिंध का एरिया है जो अगेन आज के पाकिस्तान का एक प्रोविंस है, लेकिन ये फर्टाइल एरिया है।
और इस फर्टाइल एरिया को भी एक बार फिर अकबर ने कब्जा कर लिया, बरार को जीत लिया महाराष्ट्र में आगे बढ़ के, जो कि ईस्टर्न महाराष्ट्र का अभी काफ़ी घना जंगली इलाका है, लेकिन उस एरिया को भी इन्होंने कॉन्कर कर लिया। And conquest of Asirgarh in Khandesh, ये असीरगढ़ का किला था यहाँ पे, इसको भी अकबर जीत लेता है। तो इस तरह अकबर एक बहुत बड़े एम्पायर को बना देता है, क्योंकि राजपूत उसके साथ थे, अफगान उसके साथ थे, मुगल वो था ही, मुगल आर्मी उसके साथ थी। भारत की जनता भी अब उसके रिलीजियस रिफॉर्म्स के चलते उसके साथ हो चुकी थी। तो अकबर को हर जगह सक्सेस ही सक्सेस मिल रही थी। ये जो बीच का एरिया है जो खाली छूटा हुआ है, ये ज़्यादातर वो राजपूत राज्य है जिन्होंने अकबर का, अकबर के साथ अलायंस बना लिया था। इसलिए अकबर ने इनके इलाके में कोई कॉन्क्वेस्ट नहीं करी थी और उनको उनके इलाके में पूरी ऑटोनॉमी से रूल करने दिया था। तो इस एरिया को अगर छोड़ दिया जाए तो जितने भी लाल कलर से एरियाज मार्क्ड हैं वो सारे के सारे एरियाज अब डायरेक्टली मुगल कंट्रोल के अंदर आ चुके थे। रिलीजियस पॉलिसी ऑफ अकबर। अब एक बहुत बड़ा कॉन्करर होने के साथ में अकबर की धार्मिक नीति क्या थी, रिलीजियस पॉलिसी उसने क्या बनाई थी, इसकी रिलीजियस पॉलिसी को सुलह कुल की नीति भी कहा जाता है। Akbar organised debates and discussions between scholars of various religions in Ibadat Khana. एक इबादत खाना उसने बनवाया था और वहां पे कई विद्वानों के बीच अलग-अलग धर्मों के वो विद्वानों को बुलाता था और उनके बीच में रिलीजियस डिबेट्स करवाता था और इन डिबेट्स को सुनता था, सारे रिलीजन्स को समझने की कोशिश करता था। वैसे ज़्यादातर डिबेट्स बहुत ही हीटेड आर्ग्यूमेंट्स में होते थे, तो अकबर को कई डिबेट्स कैंसिल करना पड़ते थे। 1580 तक आते आते अकबर इतना फ्रस्ट्रेटेड भी हो गया था कि उसने इस तरह के इबादत खानों को बंद भी करवा दिया था। लेकिन इतने सारे डिबेट सुनने के बाद अकबर को इस बात का रियलाइजेशन हुआ कि सारे ही रिलीजन घुमा फिरा के एक ही बात करते हैं, सारे रिलीजन किसी न किसी फॉर्म में गॉड को ही अचीव करना चाहते हैं। और इसीलिए उसने खुद एक प्रोपोगेशन किया था एक सेक्ट का या एक फिलॉसफी का या एक रिलीजन का, जिसका नाम था दीन इलाही। यहाँ पे एक लिखा हुआ है, यस, दीन ए इलाही। ये दीन इलाही क्या सही में एक रिलीजन था जो अकबर ने स्टैब्लिश किया था? अगर था भी तो ये कोई सक्सेसफुल रिलीजन नहीं था, क्योंकि अकबर के अलावा कुछ ही लोग थे जो इसको इस तरीके को फॉलो करते थे, और हिंदुओं में तो सिर्फ एक ही था जो इस दीन इलाही के साथ जुड़ा था, और वो था अकबर का नवरत्नों में से एक जिसका नाम बीरबल था। तो बीरबल ही उसके साथ जुड़ा था, बाकी कोई उसके साथ नहीं जुड़ा था। दीन इलाही, कई इतिहासकार ये कहते हैं कि रिलीजन नहीं था, दीन इलाही May have been a way of life. जैसे अशोक का धम्म था जो एक रिलीजन नहीं था बट अब वे ऑफ लाइफ था, वैसे ही दीन इलाही कोई रिलीजन नहीं था कि वे ऑफ लाइफ था। तो वो ऐसा इसीलिए कहते हैं क्योंकि जब अकबर की डेथ होती है तो अकबर की डेथ के बाद सारे मुस्लिम राइट्स के हिसाब से ही अकबर का क्रीमेशन किया जाता है या अकबर को उसके ला, लास्ट राइट्स पूरे किए जाते हैं, उसको दफनाया जाता है। तो उनका ये कहना है कि अगर वो दीन इलाही नाम के रिलीजन को शुरू कर चुका था तो इस्लाम से तो वो खारिज हो चुका था, और अगर वो खारिज हो चुका था इस्लाम से तो मरने के बाद उसके लास्ट राइट्स एक मुसलमान की तरह नहीं होने चाहिए थे, बट वो होते एक मुसलमान की तरह ही हैं। इसीलिए कई इतिहासकार कहते हैं कि दीन इलाही कोई रिलीजन नहीं था, सिर्फ एक वे ऑफ लाइफ था जो उसने प्रोपोगेट किया था, लेकिन generally it is perceived as a religion started by Akbar. तो अगर आपको भी कभी क्वेश्चन मिलता है कि what was the religion started by Akbar और दीन इलाही ऑप्शन में हो तो you should be going with that. अब ही banned the religious tax jizya and tax on pilgrimage for the Hindus. जो जजिया टैक्स हिंदुओं से, हिंदुओं पे तब से लिया जा रहा था जब से मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के इलाके में जीत हासिल करके मुस्लिम रूल एस्टैब्लिश किया। उसके बाद महमूद गजनवी ने पंजाब के इलाके जीते, वहाँ पे जजिया लिया। मोहम्मद गौरी ने फिर बाद में पंजाब के इलाके जीते, वहाँ पे जजिया लिया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जब दिल्ली सल्तनत एस्टैब्लिश करी तो पूरे भारत के उत्तरी इलाके से जजिया लिया, और फिर जो भी दिल्ली के सुल्तान आते रहे जजिया लेते रहे। फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों के ऊपर भी जजिया इम्पोज किया। उसके बाद में आने वाले रूलर्स ने वो हटा दिया, लेकिन बाकी हिंदुओं के ऊपर जजिया लगता ही रहा। अकबर ने ये ट्रेडिशन बंद कर दिया और अकबर ने हिंदुओं के ऊपर जजिया लेना भी बंद कर दिया और हिंदुओं के ऊपर उनके कुछ तीर्थ स्थानों पर लिया जाने वाला टैक्स भी उनसे लेना बंद कर दिया। तो ये एक ऐसा पॉलिसी था अकबर का जो क्लियरली ये भी दिखा रहा है कि Akbar was large hearted towards Hindu, और ये भी दिखा रहा है कि Akbar wanted the support of Hindus. उसको हिंदुओं का सपोर्ट चाहिए ही चाहिए था क्योंकि उसको एक बड़ा एम्पायर बनाना था और एक कंसोलिडेटेड एम्पायर बनाना था। तो उसी को पूरा करने के लिए ये सारे मेजर्स लिए गए थे। Akbar was highly, Akbar was also highly influenced by the Jain religion. Jain religion के मुनि हरि विजय सूरी जो गुजरात के एक जैन मॉन्क थे, अकबर उनसे मिलता था और अकबर उनसे मिलने के बाद उनसे बहुत इंस्पायर हुआ, उनसे बहुत इन्फ्लुएंस्ड हुआ और अकबर ने वेजिटेरियनिज्म को बढ़ावा देना शुरू कर दिया। खुद भी वेजिटेरियन डाइट वो लेने लग गया ज़्यादातर दिनों में अपने एक हफ्ते के, और साथ ही साथ महावीर स्वामी की जयंती पर उसने अपनी कैपिटल में सारे स्लॉटर हाउसेस को बंद रखने के ऑर्डर्स भी दे दिए। पर्युषण पर्व पर जहां पर भी जैन पॉपुलेशन होती है वहां पर पर्युषण पर्व के दौरान भी स्लॉटर हाउसेस को बंद रखने के ऑर्डर्स दिए। तो इस तरह अकबर ने वो कुछ शो किया जो उस समय का मध्यकालीन युग का कोई मुस्लिम रूलर शो नहीं कर सकता था। और इसीलिए कई इतिहासकारों ने अकबर को महान या ग्रेट माना है, क्योंकि वो अपनी लिमिट से बाहर आकर लिबरलिज्म शो करता है, जैसा उससे पहले ना उसके बाद किसी मुस्लिम रूलर ने करा था। उसके बाद तो कुछ थे जिन्होंने किया था इस तरह का, लेकिन उससे पहले तो बिल्कुल भी नहीं थे ऐसे जिन्होंने आउट ऑफ द बॉक्स जाके इस तरह का लिबरलिज्म शो किया हो। तो इस तरह अकबर की एक बहुत ही, अ, उदार धार्मिक नीति थी और इस तरह अकबर ने कहीं ना कहीं ये साबित किया कि he was truly the son of this soil. Akbar की डेथ के बाद उसको सक्सीड करता है नूरुद्दीन जहांगीर, जो 1605 से लेके 1627 तक रूल करता है। He succeeded to the throne after defeating his own son Khusro Mirza. जब अकबर की डेथ होती है तो कहीं ना कहीं अकबर और जहांगीर, जिसका ओरिजिनल नाम सलीम था, इन दोनों के बीच के रिलेशंस अच्छे नहीं थे। सलीम को शराब पीने की, अफीम पीने की बहुत आदत थी, अकबर को ये बात पसंद नहीं थी, इसलिए अकबर जहांगीर को डराता था कि अगर तुम सुधरे नहीं तो तुम्हारे बेटे खुसरो मिर्ज़ा को मैं रूलर बना दूँगा। और ये बात खुसरो मिर्ज़ा ने कुछ ज़्यादा ही सीरियसली ले ली और इसीलिए खुसरो मिर्ज़ा ने अकबर की डेथ के बाद में अपने आप को रूलर डिक्लेयर कर दिया। अब उसके फादर सलीम यानी कि जहांगीर के लिए चैलेंज बन गया कि पहले अपने ही बेटे के रेबेलियन को क्रश करो, लेकिन जहांगीर ने यह साबित कर दिया कि बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है, और इस तरह उसने अपने बेटे खुसरो मिर्ज़ा के रेबेलियन को क्रश किया। उस रेबेलियन को क्रश करके खुसरो मिर्ज़ा को इम्प्रिजन कर दिया और गुस्से में खुसरो मिर्ज़ा की आँखें भी फुड़वा दी, गरम गरम सलाखों से उसकी आँखें फुड़वा दी कि तूने बाप के अगेंस्ट रेबेलियन किया। हालाँकि बाद में जहांगीर को बहुत बुरा लगा कि ये मैंने क्या किया, अपने गुस्से में आके अपने बेटे की आँखें ही फुड़वा दी, और अपने बेटे की आँखों का बहुत इलाज भी करवाया जहांगीर ने कि इसकी आँखों की रोशनी वापस आ जाए, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ काम नहीं कर रहा था, कुछ वर्क नहीं कर रहा था। इसी बीच जहांगीर का एक और बेटा था जिसका नाम खुर्रम था। तो खुर्रम ने सोचा कि अगर ये इसकी आँखों की रोशनी वापस आ गई तो जो लाड़ आ रहा है अब फादर को इसके ऊपर, कहीं ऐसा ना हो कि खुद के बाद ही इसको रूलर बना दे। इसीलिए शहजादे खुर्रम ने इस खुसरो मिर्ज़ा को सेल के अंदर ही, प्रिजन सेल के अंदर ही मार डाला, हत्या कर दी इसकी। तो इस तरह खुसरो मिर्ज़ा का एक छोटा सा चैप्टर होता है मुग़ल कहानियों, मुग़ल रूलर जहांगीर की कहानी में। फिर जहांगीर रूलर बन जाता है। जहांगीर रूलर बनने के बाद में कोई बहुत बड़े काम नहीं करता, लेकिन एक बहुत बड़ा अचीवमेंट करता है। His greatest achievement was to bring Mewar in alliance with the Mughals. भाई ये वही मेवाड़ है जो महाराणा प्रताप की लीडरशिप में अकबर से लोहा लेता रहा और कई लड़ाइयाँ जीती भी और मेवाड़ का बहुत सारा हिस्सा आज़ाद भी करवाया। लेकिन 1607 में जहांगीर ने एक मैसिव एक्सपेडिशन किया मेवाड़ के ऊपर और मेवाड़ को चारों तरफ से घेर लिया। अब मेवाड़ के योद्धाओं के पास में लड़ने के अलावा कोई चारा नहीं था, लेकिन इससे पहले कि लड़ाई गहराती, जहांगीर ने महाराणा प्रताप के बेटे राणा अमर सिंह को एक मैसेज भेजा कि आप क्या लोगे हमारे साथ में जुड़ने का, आपकी जो भी शर्तें हैं वो हम एक्सेप्ट करेंगे, आप बताओ तो सही एक बार कि क्या वो चीज़ें जो आपको मुगलों के साथ जुड़ने से रोक रही हैं, जबकि दूसरे सारे राजपूत राजा जुड़ चुके हैं हमारे साथ और फ्लरिश कर रहे हैं, वो भी और हम भी, तो आप क्यों हो जो लड़ रहे हो, अपनी शर्तें बताओ, हम मानने के लिए तैयार हैं। फिर राणा अमर सिंह ने कुछ शर्तें बताई। पहली शर्त, मेवाड़ का राणा कभी भी मुगल दरबार में नहीं आएगा सर झुकाने के लिए, मंजूर। दूसरी शर्त, मेवाड़ की कोई राजकुमारी मुगल शहजादे से नहीं ब्याही जाएगी, मंजूर। मेवाड़ के सिर्फ 1500 घुड़सवार सैनिक ही मदद के लिए भेजे जाएँगे जब भी मुगलों की तरफ से आदेश आएगा, मंजूर। चित्तौड़गढ़ का किला राजपूतों को सौंप दिया जाएगा, मंजूर। तो जब सभी शर्तें एक्सेप्ट कर ली जहांगीर ने, तो फिर उसके बाद में राणा अमर सिंह के पास भी कोई चारा नहीं बचा सुलह करने के अलावा। तो ये सुलह हो जाती है। मेवाड़ मुगलों की सुप्रीमेसी को भी एक्सेप्ट करता है और उनकी दोस्ती को भी एक्सेप्ट करता है, और फिर मेवाड़ों, मेवाड़ का और मुगलों का अलायंस बन जाता है। वो जो चली आ रही लड़ाई थी इन दोनों के बीच में वो ख़त्म हो जाती। तो जहांगीर ये बड़ा अचीवमेंट करता है पॉलिटिकली। लेकिन जहांगीर का की जो बीसवीं बीवी थी जिसका नाम मेहरून निसा था, जो एक पर्शियन लड़की थी, एक पर्शियन नोबल मैन जो मुगल कोर्ट में था, उसकी बेटी थी, और उसकी बेटी जिसको आगे चल के ना सिर्फ जहांगीर जिससे शादी करता है बल्कि उसको एक टाइटल भी देता है, नूर जहां। और इस लड़की से इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस था जहांगीर, और इन्फ्लुएंस्ड होना बनता भी था उसका। She was not only very beautiful but also very intelligent. तो वो हम-, अ, वो जहांगीर को बहुत सलाह भी दिया करती थी, पॉलिटिकल मशवरे दिया करती थी, और इसीलिए जहांगीर उससे बहुत, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो गया। She exercised excessive control over the empire and struck coin in her and emperor's joint name. भाई इस हद तक नूर जहां का इन्फ्लुएंस हो गया था उस समय मुगल दरबार में कि उनके नाम के और जहांगीर के नाम के जॉइंट सिक्के भी इशू होने लग गए थे।
जिसकी वजह से छोटे मोटे रेबेलियन भी हुए थे, बट वो रेबेलियंस कंट्रोल कर लिए गए। Jahangir was a great patron of painting and was also a naturalist. Jahangir के दौर में पेंटिंग्स को बहुत बढ़ावा मिला, बहुत सारे अच्छे अच्छे पेंटर्स को पैटर्नेज मिला, और साथ ही साथ जहांगीर खुद भी एक बहुत अच्छा पेंटर था। जहांगीर एक नेचुरलिस्ट भी था, जिन्हें जिसका मतलब होता है प्रकृतिविद। प्रकृति से उसको बड़ा प्रेम था। जो पशु पक्षी जानवर होते थे उनका ऑब्जर्वेशन करना, उनकी स्टडी करना, ख़ास तौर पे बर्ड्स की। तो जहांगीर एक ऑर्निथोलॉजिस्ट भी था, पक्षीविद भी था, नेचुरलिस्ट भी था और एक अच्छा पेंटर भी था। लेकिन एक बहुत अच्छा रूलर नहीं था वो, क्योंकि उसको उसको नशे की बहुत आदत थी। वो ज़्यादातर वक्त नशा ही करता था और उसके बिहाफ पे नूर जहां ही सारा कंट्रोल एक्सरसाइज करती थी। लेकिन जब जहांगीर की डेथ होती है तो नूर जहां का कंट्रोल भी उसी के साथ ख़त्म हो जाता है। जहांगीर की डेथ के बाद उसका बेटा खुर्रम, ये वही बेटा है जिसने अपने एक बड़े भाई को प्रिजन सेल में मरवा दिया था ताकि वो मे, मेरे लिए थ्रोन के रास्ते में ना आ सके। यही शहजादा खुर्रम जहांगीर को सक्सीड करता है 1627 में, और नाम होता है इसका, यानी कि इसका जो रेगिनल टाइटल होता है वो शाहजहां होता है। 1627 से लेकर 1657 के बीच में वो रूल करता है। His phase saw the epitome of Mughal Empire in power and glory. Mughal Empire अपनी ग्लोरी और अपने शक्ति के चरम पर पहुंच गया था उस वक्त जब शाहजहां का दौर था। He occupied the throne with the help of Asaf Khan by assassinating his half brother Prince Shahryar. यहाँ पे भी एक वॉर ऑफ सक्सेशन होता है कि जब जहांगीर की डेथ होती तो उसका एक बेटा शहरयार था, एक बेटा खुर्रम था, दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती। लेकिन एक कमांडर आसफ खान की मदद से खुर्रम अपने भाई शहरयार को मरवा देता है और थ्रोन पर बादशाह बनने का उसका रास्ता साफ हो जाता है और वो शाहजहां का टाइटल लेके फिर बादशाह बन जाता है। तो मुगलों में जो ये परंपरा चली आ रही थी कि कोई बेटे को मार के रूलर बन रहा है, कोई भाई को मार के रूलर बन रहा है, ये एक अटूट परंपरा थी जो लगातार मुगल साम्राज्य में, मुगल वंश के अंदर चली आई। शाहजहां ने भी इस परंपरा को पूरी ईमानदारी से निभाया। He suppressed the rebellions of Bundela Rajput under Vikram Singh and Jujhar Singh with the help of his commander Aurangzeb. अब यहाँ पे थोड़ा सा पॉलिटिक्स है। पॉलिटिक्स ये है कि जब अकबर का रूल था और अकबर, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जहांगीर यानी कि सलीम से नाराज़ रहता था, तो एक बार अकबर ने अपने आखिरी दौर में अबुल फजल नाम के एक आदमी को बुलाया। अबुल फजल अकबर का एक दोस्त भी था और कोर्ट पोएट भी था। तो उसने अबुल फजल को बुलाया कि यार आओ, मेरे को तुमसे कुछ सलाह लेनी है आगे को लेकर। अब जहांगीर को इस बात का अंदाज़ा था कि अबुल फजल मेरे बारे में अच्छी राय नहीं रखता है और अगर ये चला गया मेरे बाप के पास में तो ये जाके उसके कान भरेगा मेरे खिलाफ। इसीलिए जहांगीर ने क्या किया कि अपना एक दोस्त, जहांगीर का एक दोस्त था जिसका नाम था वीर सिंह, जिसका नाम था वीर सिंह बुंदेला। तो जहांगीर ने वीर सिंह बुंदेला को कहा कि तुम्हारा ये टास्क है दोस्त कि अबुल फजल पहुंचना नहीं चाहिए बादशाह अकबर के पास, रास्ते में ही इसको मार डालो। वीर सिंह बुंदेला ने यही किया, रास्ते में ही अबुल फजल को धर लिया और मार डाला। अब अबुल फजल मर गया। वीर सिंह बुंदेला और जहांगीर की दोस्ती बहुत अच्छी हो गई। तो जब जहांगीर रूलर बना तो वीर सिंह बुंदेला यानी कि बुंदेले राजपूत और मुगलों की दोस्ती बहुत मजबूत हो गई। अब बुंदेले राजपूत बहुत लॉयल थे जहांगीर को लेकर और जहांगीर भी उनके लिए जान छिड़कता था। अब जहांगीर ने अपने, जहांगीर की जो वाइफ थी नूर जहां, वो ये चाहती थी कि शहरयार रूलर बने, इसीलिए बुंदेले राजपूत भी यही चाहते थे कि शहरयार रूलर बने। लेकिन हुआ क्या, शहरयार की हत्या हो गई और खुर्रम रूलर बन गया जो दूसरे गुट का था। तो जो बुंदेला राजपूत थे उनको बड़ी नाराजगी हुई कि भाई जिस राजकुमार को हम चाहते थे कि रूलर बनना है वो तो बना नहीं और उसको मरवा दिया तुमने ऊपर से अलग, तो अब तुम हम तुम्हारे दुश्मन हैं, हम नहीं मानते मुगलों को। और इसीलिए शाहजहां के दौर में इन बुंदेला राजपूतों ने रिबेलियन कर दिया मुगलों के खिलाफ, जो ओरिजिनली तो मुगलों के एलाइज थे। विक्रम सिंह बुंदेला और जुझार सिंह बुंदेला का ये विद्रोह था, लेकिन अपने बेटे औरंगजेब को भेजकर शाहजहां ने ये रिबेलियन क्रश करवा दिया। विक्रम सिंह और जुझार सिंह बुंदेला को पकड़कर उनकी हत्या करवा दी गई। Shahjahan also began to expand Mughal territories towards Deccan. Shahjahan ये भी जानता था कि मुगलों को दक्षिण की तरफ आगे बढ़ना जरूरी है क्योंकि बहुत वेल्थ है साउथ इंडिया के अंदर, आज भी है और पहले भी बहुत थी। इसलिए वो जानता था कि साउथ में जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे को बहुत फ़ायदा होगा, इकोनॉमिकली बहुत फ़ायदा होगा। इसीलिए उसने अपने बेटे औरंगज़ेब को ये टास्क दिया था कि दक्षिण में हमको तेज़ी से आगे बढ़ना है। और इसीलिए औरंगज़ेब की लीडरशिप में ही जो वेस्टर्न महाराष्ट्र का इलाका है, जो उस समय निज़ाम शाही सल्तनत हुआ करती थी, उसको भी मुगलों ने जीत लिया था और अपना एक्सपेंशन डेक्कन में और आगे तक बढ़ा दिया था। अगर इस नक्शे में मैं आपको बताऊं कि कहाँ तक वो एक्सपेंशन हो गया था, तो ये वाला एरिया है वो, इसको मैं मार्क कर देता हूँ नीले रंग से, ये वो एरिया था, ये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मार्क करके। ये वाला जो एरिया था ये शाहजहां के दौर में कॉन्कर किया गया था।
Nizam Shahi conquered during Shahjahan. और ये जो रेड एरिया है इसको डिस्टिंग्विश करते हुए अपन लिख देते हैं अकबर्स कॉन्क्वेस्ट। तब mughal empire और एक्सपैंड हो गया और ये डेक्कन में एक्सपैंड हो गया और डेक्कन में एक्सपैंड करके इसने गोलकुंडा की रियासत और आदिल शाही की रियासत को भी अपने कंट्रोल में ले लिया। ऑक्यूपेशन नहीं किया इस समय वहाँ पे, लेकिन हाँ उन एरियाज को अपने डोमिनेंस में ले लिया था। ये लोग भी अब मुगलों को टैक्स पे करना शुरू कर चुके थे। तो इस तरह शाहजहां के दौर में मुगल्स डेक्कन में एक्सपैंड करना शुरू करते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली फॉर शाहजहां उसके आखिरी दौर में his sons fought a war of succession during his lifetime in which his third son Aurangzeb emerged victorious. Shahjahan को जीते जी अपने बेटों के बीच में एक युद्ध को देखना पड़ा, एक नहीं बल्कि दो दो तीन तीन युद्धों को देखना पड़ा, बहुत सारे ब्लड शेड को देखना पड़ा और ये सब देखने के लिए वो जिंदा भी रहा अनफॉर्चुनेटली। ये पहला ऐसा मुगल बादशाह था जो थ्रोन से हटता है बिना मरे, वरना जितने भी मुगल बादशाह आए वो सारे मुगल बादशाह तब तक मुगल बादशाह रहे जब तक वो जिंदा रहे। लेकिन औरंगज़ेब जो इसका एक तीसरा बेटा था जो मुमताज से पैदा हुआ था, क्योंकि मुमताज इसकी एक बहुत बिलवेड वाइफ थी जिसका ओरिजिनल नाम अर्जुमंद बानो बेगम था, जिसके लिए शाहजहां ने ताजमहल भी बनवाया था। तो उसी के कई बेटे बेटियां थे और यही बेटे बेटी आपस में लड़ लिए। बेटियां भी लड़ी आपस में, क्योंकि वो युद्ध में जाके तो नहीं लड़ी, लेकिन अलग-अलग बेटियों ने अलग-अलग भाइयों को पंप किया। जहां आरा नाम की बेटी ने दारा शिकोह को पंप किया, गौहर आरा नाम की बेटी ने मुराद बख्श को पंप किया, रोशन आरा नाम की बेटी ने औरंगजेब को पंप किया, और ये सारे भाई बहन आपस में गुट बना के लड़ लिए शाहजहां के थ्रोन के लेके। और इसमें औरंगजेब और रोशन आरा इमर्ज्ड विक्टोरियस। और इसी के साथ में फिर रूल शुरू। और अच्छा, शाहजहां का क्या हुआ? शाहजहां को औरंगजेब ने हाउस अरेस्ट में डाल दिया और लगभग आठ साल तक हाउस अरेस्ट में रहने के बाद शाहजहां की डेथ होती है। आलमगीर औरंगजेब यही वो रूलर है जहां से मुगलों के फॉल की भी शुरुआत होती है। आलमगीर औरंगजेब सोलह सौ सत्तावन से लेके सत्रह सौ सात के बीच में रूल करता है। He succeeded the throne by defeating his elder brother Dara Shikoh in the Battle of Dharmat, Battle of Samugarh and Battle of Devrai. Dharmat की लड़ाई कहाँ लड़ी गई थी भाई? धर्मत की लड़ाई लड़ी गई थी उज्जैन में।
समूहगढ़ की लड़ाई कहाँ लड़ी गई थी? ये लड़ी गई थी आगरा के पास में। देवराय की लड़ाई कहाँ लड़ी गई थी? ये अजमेर के पास में लड़ी गई थी। हुआ यह था कि औरंगज़ेब को इस बात का एहसास हो गया था कि शाहजहां अब उनके बाद में सबसे बड़े बेटे दारा शिकोह को नॉमिनेट करना चाहते हैं एक रूलर के तौर पे। औरंगज़ेब को ये बात पसंद नहीं थी क्योंकि दारा शिकोह एक बहुत लिबरल इंसान था, औरंगज़ेब एक बहुत ही कट्टर इंसान था। तो औरंगज़ेब नहीं चाहता था कि दारा शिकोह जैसा इंसान थ्रोन पर बैठे, और इसीलिए दारा शिकोह थ्रोन पर ना बैठे इसके लिए उसने मुराद बख्श को अपने साथ मिला लिया जो गुजरात का गवर्नर था, औरंगज़ेब डेक्कन का गवर्नर था, और एक और भाई को अपने साथ मिला लिया जो बंगाल का गवर्नर था, शुजा। तो शुजा, औरंगज़ेब और मुराद बख्श, इन तीनों ने एक अलायंस बना लिया और तीनों ने एक अलायंस बना के दारा शिकोह के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। दारा शिकोह की तरफ से धर्मत में जसवंत सिंह आते हैं लड़ने के लिए। बहादुरी से वो लड़ते हैं, लेकिन योजना उनके पास कुछ होती नहीं है। मुगल सेनाएँ शुजा की, औरंगज़ेब की, मुराद बख्श की एक हो चुकी थी, तो वो बहुत मजबूत हो गए थे। तो धर्मत में भी हराया दारा शिकोह के सपोर्टर्स को, समूहगढ़ में भी हराया दारा शिकोह के सपोर्टर्स को, और देवराय में भी हराया दारा शिकोह के सपोर्टर्स को। और इस तरह औरंगज़ेब का रास्ता क्लियर हो गया आगरा तक पहुंचने का। आगरा पहुंच के उसने शाहजहां को इम्प्रिजन करवा दिया, मुराद बख्श की हत्या करवा दी। शाह शुजा इतना डर गया कि वो भाग गया बंगाल, और बंगाल से भी आगे अराकान यानी कि आज के बर्मा भगा दिया उसको। अब औरंगजेब के सामने कोई चुनौती नहीं थी। बाप को हाउस अरेस्ट में डाल दिया था, बड़े भाई दारा शिकोह को पकड़ के उसकी हत्या करवा दी थी, मुराद बख्श के ऊपर एक मुकदमा लगा के उसको भी एग्जीक्यूट करवा दिया था, शाह शुजा भाग चुका था, और तब औरंगजेब ने थ्रोन ऑक्यूपाई करी, आलमगीर का टाइटल लिया। He was a fanatic Muslim and did not believe in liberal policies established by Akbar. बिल्कुल बाय द बुक चलने वाला ये मुस्लिम था और इसीलिए अकबर की लिबरल पॉलिसीज इसको पसंद ही नहीं आती थी। He reimposed jizya on the Hindus and also increased sales tax on them, whereas it was decreased for the Muslims. इसने सबसे पहले हिंदुओं के ऊपर से जजिया हटाया, इमीडिएटली नहीं, लेकिन रूलर बनने के कुछ डिकेड्स बाद इसने हिंदुओं के ऊपर से जजिया भी हटाया, हिंदुओं के ऊपर सेल्स टैक्स बढ़ाया और मुस्लिम्स के ऊपर सेल्स टैक्स कम भी कर दिया। तो इस तरह ये बहुत ही भेदभावपूर्ण पॉलिसीज बना रहा था और अक्सर इसकी सेना जब भी मिलिट्री एक्सपीडिशन पे जाती थी तो रास्ते में जो भी मंदिर उसको मिलते थे, इसने ऑर्डर्स दिए थे उन मंदिरों को डिस्ट्रॉय करने के। तो कई मंदिर भी इसने तोड़े, हिंदुओं के ऊपर जजिया को दोबारा इम्पोज किया, सेल्स टैक्स हिंदुओं के ऊपर एक धार्मिक भावना से इम्पोज करके बढ़ाया गया। ये सारी चीज़ें, these all things were not taken well by the people of India. Bharat के लोगों और भारत की जो अलग-अलग शक्तियां थी, उन्होंने इन सारी हरकतों को अच्छा नहीं माना और औरंगज़ेब के अगेंस्ट रिबेलियन किया, उसके खिलाफ विद्रोह किया। और देखते ही देखते औरंगज़ेब के अगेंस्ट एक लिस्ट निकल जाती है रिबेलियंस की। पहला इंपॉर्टेंट रिबेलियन इसके अगेंस्ट होता है सतनामियों का रिबेलियन। सतनामी ये लोग सन्यासी हुआ करते थे, लेकिन भारत के अंदर ऐसे सन्यासियों के रहने की परंपरा रही है जो सन्यासी होने के साथ-साथ या संत होने के साथ-साथ सैनिक भी होते हैं। तो ये जो सतनामी होते थे ये ऐसे ही लोग होते थे जो संत भी होते थे, सैनिक भी होते थे। औरंगजेब के द्वारा बहुत सारे तीर्थ स्थानों पर फ्री में जाने पर रोक लगाने की वजह से इन सतनामियों ने औरंगजेब के खिलाफ रेबेलियन कर दिया और औरंगजेब के उस रेबेलियन का डटकर मुकाबला किया। हालांकि इतने बड़े एम्पायर के साथ में मुकाबला करते हुए सतनामियों के पास कोई बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज और सपोर्ट नहीं थे, लेकिन फिर भी जो लिमिटेड रिसोर्सेज उनके पास थी उससे वो लड़े, औरंगजेब को नुकसान पहुंचाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी हार होती है। पर ये कोई एक और आखिरी रेबेलियन नहीं था। जाटों का रेबेलियन भी बड़ा ज़बरदस्त रेबेलियन था जो औरंगज़ेब के ज़माने में हुआ था। जब औरंगज़ेब के कुछ अधिकारियों के मिसबिहेवियर के चलते जाटों ने अपने गांव में उन अधिकारियों को घोड़े से नीचे घसीट के बुरी तरह से मार डाला। अब औरंगज़ेब ने बदला लेने की भावना से जाटों के गांवों के ऊपर हमले कर दिए और कई गांवों को डिस्ट्रॉय कर दिया। उसके रिस्पॉन्स में गोकला जाट, चूरामन जाट जैसे जाट लीडर्स इकट्ठे हो गए और इन्होंने इकट्ठे होके एक मिलिट्री रेबेलियन कर दिया औरंगजेब के अगेंस्ट आगरा मथुरा रीजन में। औरंगजेब ने भी मुकाबला किया, उसके पास तो बहुत बड़ी सेना थी, वो तो कर ही सकता था मुकाबला, लेकिन जाटों ने बहुत इंटेलिजेंटली और बहादुरी से लड़ाई करते करते ना सिर्फ औरंगजेब को कई मोर्चों पर हराया, बल्कि भरतपुर के इलाके पर अपना कंट्रोल करके अपना एक किंगडम भी स्टैब्लिश कर दिया। मराठों का रेबेलियन बड़ा ज़बरदस्त और इंपॉर्टेंट रेबेलियन था। मराठों का रेबेलियन तो मुगलों के लिए बिल्कुल एक last nail in the coffin जैसा था कि बिल्कुल ताबूत में आखिरी कील हो जैसे। मराठों ने शिवाजी के लीडरशिप में रेबेलियन किया था ओरिजिनली आदिलशाही डायनेस्टी के अगेंस्ट, और जब आदिलशाही डायनेस्टी शिवाजी के अगेंस्ट जीत हासिल नहीं कर सकी तो उन्होंने मुगलों की मदद ली, और जब मुगलों की मदद ली तो औरंगजेब ने पहले शाइस्ता खान और बाद में अपने दूसरे बड़े कमांडर मिर्जा राजा जय सिंह को भेजा।
हालाँकि शाइस्ता खान को तो हरा दिया शिवाजी ने, मिर्ज़ा राजा जय सिंह ने शिवाजी को हरा दिया और समझौता करने के लिए भी मना लिया। बट शिवाजी की औरंगज़ेब से बात नहीं बनी, शिवाजी वापस आ गए आगरा से और एक बार फिर मुगलों के खिलाफ लड़ाई छेड़ी और इस बार ऐसी लड़ाई छेड़ी कि पूरे पश्चिमी महाराष्ट्र को मुगलों के पकड़ से निकाल लाए और अपना स्वराज कायम किया, जिसको आगे हम अगले चैप्टर में थोड़ा डिटेल में भी देखेंगे। सिखों का रेबेलियन भी होता है औरंगज़ेब के अगेंस्ट, क्योंकि औरंगज़ेब की रिलीजियस फैनेटिक पॉलिसीज़ के चलते कश्मीर के हिंदू पंडितों का ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन चल रहा था। तो बहुत सारे हिंदू पंडित पंजाब में भाग के आते और गुरुद्वारों में शरण लेते। तब सिख गुरु जिन जो उस समय तेग बहादुर थे, वो औरंगज़ेब को चुनौती देते हैं कि अरे तुम में हिम्मत है तो गुरु तेग बहादुर का धर्म परिवर्तन करके दिखाओ, सीधे साधे लोगों के ऊपर क्या अत्याचार करते हो। और फिर गुरु तेग बहादुर को पकड़ के दिल्ली लाया गया। दिल्ली लाके चांदनी चौक में उनको सबके सामने ये कहा गया कि अब आप इस्लाम को एक्सेप्ट करो और नहीं तो सर कटाने के लिए तैयार हो जाओ। गुरु तेग बहादुर ने कहा कि वो सभी रिलीजन का रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन बाय फोर्स किसी भी रिलीजन को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। और फिर उनका गला काटा गया, उनको बी हेड किया गया। लेकिन जब ये हुआ तो फिर अति हो गई, क्योंकि जहांगीर ने भी एक सिख गुरु की हत्या करी थी। हालाँकि वो धार्मिक कारणों से नहीं करी थी, वो हत्या की वजह पॉलिटिकल थी, क्योंकि जहांगीर की दुश्मनी अपने बेटे खुसरो मिर्ज़ा से थी और खुसरो मिर्ज़ा कुछ दिन पंजाब में गुरु अर्जन देव के यहाँ रह के आए थे। तो इसी खुन्नस में जहांगीर ने गुरु अर्जन देव को भी बहुत ब्रूटली मरवा दिया था। सिखों ने वो घाव तो सहन कर लिया था कि ये धार्मिक नहीं था, राजनीतिक था, लेकिन ये गुरु तेग बहादुर की हत्या तो पूरी तरह से रिलीजियस थी। और इसीलिए गुरु तेग बहादुर के बेटे गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना करी, जो बिल्कुल उसी तरह के संत सिपाही होते थे जैसे कि भारत के कई पुराने संतों के अखाड़े हुआ करते थे। और देखते देखते पंजाब में एक बड़ा ज़बरदस्त रेबेलियन कर दिया मुगलों के अगेंस्ट, जिससे मुगल कभी छुटकारा नहीं पा सके। और आगे चल के सिख अपना एक साम्राज्य कायम करके ही मानते हैं पंजाब के इलाके में। इसके अलावा राजपूत, वो राजपूत जिनके साथ अकबर का अकबर के दौर में बहुत ही मजबूत रिलेशन बना था मुगलों का, और इस मुगल राजपूत एसोसिएशन ने भारत जीत लिया था पूरा। इन्हीं राजपूतों के साथ में अपनी पॉलिसीज बदल के औरंगजेब इनके रेबेलियन को भी कॉल कर लेता है। अब जो राजपूतों का रेबेलियन होता है, ये राजपूतों का रेबेलियन होता है जिसकी वजह मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पे बात ऐसी होती है कि जोधपुर के राजा होते हैं जसवंत सिंह।
जोधपुर के राजा होते हैं जसवंत सिंह, जो बहुत बुजुर्ग होते हैं और उनका कोई बेटा नहीं होता है। औरंगजेब की नजर पड़ जाती है मारवाड़ के ऊपर कि अगर ये जसवंत सिंह बिना बेटे के मर गया तो मारवाड़ का तो कोई राजकुमारी नहीं है, तो फिर मैं मारवाड़ को अपने कब्जे में ले सकता हूं। लेकिन इससे पहले कि राजा जसवंत सिंह की डेथ होती है, राजा जसवंत सिंह की दो रानियों को बच्चे होते हैं और दोनों के दोनों बेटे होते हैं। और राजा जसवंत सिंह की डेथ भी हो जाती है जब वो बच्चों का जन्म होता है उससे कुछ दिन पहले। तो औरंगजेब क्या करता है कि दोनों रानियां और दोनों राजकुमारों को प्रोटेक्शन के नाम पर आगरा ले आता है और अपनी कैप्टिविटी में रख लेता और छोड़ने को ही तैयार नहीं था। जब मारवाड़ के सारे कमांडर्स औरंगजेब को कहते हैं कि भाई आप हमारे राजकुमारों को, रानियों को हमको दे दो वापस, हम उनको ले जाएंगे, उनमें से किसी एक को भी अगला राजकुमार घोषित करेंगे और शासन शुरू करेंगे, जोधपुर की प्रजा अपने नए राजा को देखना चाहती है। तो औरंगजेब बोलता अभी नहीं, जब वो बड़े हो जाएंगे तब दूंगा। तो यहां पे औरंगजेब के इंटेंशंस के ऊपर बहुत ज्यादा डाउट होने लगते हैं कि भाई ये चाहता क्या है आखिर, क्यों दोनों राजकुमारों को और रानियों को पकड़ के रखा है। इसीलिए दुर्गादास राठौड़ जो मारवाड़ के कमांडर थे और लॉयल थे मारवाड़ के, वो अपने साथ कुछ सैनिकों को लेकर आगरा के किले से उन रानियों को और राजकुमारों को छुड़ा कर ले आते हैं। युद्ध होता है एक छोटा मोटा, छोटा मोटा नहीं अच्छा खासा ही युद्ध होता है, कई राजपूत सैनिक मारे जाते हैं, लेकिन किसी तरह रानियों और राजकुमारों को वहां से निकाल लाते हैं और निकाल कर मारवाड़ ले आते हैं। अब औरंगजेब को तो गुस्सा आ जाता है कि मेरे कैप्टिविटी से राजकुमारों और रानियों को निकाल के ले गए। तो औरंगजेब अपनी सेना को भेज देता है मारवाड़ के दुर्गादास राठौड़ से युद्ध करने के लिए, और दुर्गादास राठौड़ तैयार थे, वो औरंगजेब से युद्ध करने के लिए तैयार थे। उन्होंने भी कई मोर्चों पर औरंगजेब से युद्ध किया, छापामार युद्ध नीति अपनाई। लेकिन इस प्रक्रिया में मेवाड़ और आमेर के घराने, जो मजबूत और ताकतवर घराने थे, उनकी सिंपैथी भी मारवाड़ से हो गई कि उन्होंने कहा कि ये तो गलत बात है भाई, अकबर की नीति थी कि राजपूत अगर अकबर का साथ देंगे तो मुगल कभी भी राजपूत राज्यों के अंदर दखल अंदाजी नहीं करेंगे, और औरंगजेब ने तो उस नीति को भी बाईपास कर दिया, वायोलेट कर दिया। इसीलिए मेवाड़ के और मार, मेवाड़ के और आमेर के रूलर्स ने भी मारवाड़ की मदद करी और राजपूतों का एक कंबाइंड रेबेलियन हो जाता है मुगलों के अगेंस्ट। अल्टीमेटली औरंगजेब को हार माननी पड़ती है और दुर्गादास राठौड़ के अकॉर्डिंग जो राजकुमार अजीत सिंह थे उन्हें ही जोधपुर का अगला राजा स्वीकार करना पड़ता है। तो औरंगजेब हारता भी है और राजपूतों का विश्वास भी खो देता है, जिससे कि मुगलों को आगे चल के बहुत नुकसान होता है। फिर राजपूत मुगल अलायंस के बाद ही मुगलों का साम्राज्य फैलना शुरू हुआ था भारत में, और इस अलायंस के टूटते ही इस साम्राज्य का बिखरना भी शुरू हो गया था। ये जितने भी सारे रेबेलियंस हैं, क्या है, ये सब बिखेर ही तो रहे mughal empire को। कोई पंजाब में बिखेर रहा है, कोई महाराष्ट्र में बिखेर रहा है।
कोई अ, प-, अ, अफगानिस्तान में बिखेर रहा है। यहाँ पे अहोमों ने भी रिबेलियन कर दिया था। अहोम कौन होते थे? आसाम की एक वॉरियर ट्राइब हुआ करती थी अहोम। बंगाल के इलाकों में कंट्रोल था मुगलों का। अब अब जरा यहाँ देखते हैं अपन नक्शे में इस लोकेशन को देखते हैं कि भाई अहोमों का इलाका और बंगाल का इलाका कहाँ था। ये बंगाल के इलाके में मुगलों का कंप्लीट कंट्रोल था। बंगाल के नॉर्थ के जो इलाके थे, ये नॉर्थ के इलाके ये अहोम टेरिटरी हुआ करते थे। इसको मैं लिख देता हूं यहाँ पे अहोम्स। तो अब मुगल कमांडर मीर जुमला ने ये कोशिश करी कि उत्तर में अहोमों के इलाकों भी जीत लिए जाएं। हमला किया उसने, लेकिन तैयारी नहीं थी और अहोमों को कमजोर समझ लिया। उसको लगा कि अहोम कोई बहुत बड़ी पावर नहीं है तो अहोमों को इजीली हराया जा सकता है। लेकिन हाँ, शुरुआती कुछ लड़ाइयों में तो मुगलों को सक्सेस मिली, लेकिन जब अहोमों को समझ में आया कि मुगलों की स्ट्रेंथ क्या है, उनकी वीकनेस क्या है, तो अहोमों के एक लीडर लचित बोरफुकन, इन्होंने ज़बरदस्त अपना एक, अ, ग्रुप बनाया, अपनी एक ट्रूप्स को रेज किया, उनको मोटिवेट किया और उनको बताया कि मुगल्स वीक है पहाड़ों में लड़ने के लिए और ना ही ब्रह्मपुत्र की चौड़ी नदियों में लड़ने के लिए एडाप्टेड है। जबकि अहोम तो वहीं के रहने वाले थे, पहाड़ों का भी उनका अच्छा नॉलेज, ब्रह्मपुत्र का भी उनका अच्छा नॉलेज, और अहोमों के पास में छोटी-मोटी नेवीज भी हुआ करती थी, जिसकी मदद से लचित बोरफुकन ने कई लड़ाइयों में मुगलों को बुरी तरह डिफीट किया और मुगलों का आसाम को जीतने का सपना अधूरा ही रहा। लेकिन इस प्रोसेस में क्या हो गया कि इस प्रोसेस में ये पूरे देश के सामने क्या खबर फैली कि मुगल अहोमों को नहीं जीत पाए, वहां पे भी हारे। तो इस तरह मुगलों का प्रेस्टीज भी डाउन हो रहा था, उनकी मिलिट्री प्रोवेस भी डाउन हो रही थी और कई इलाके तो वो लूज करते जा रहे थे, जैसे अफगानिस्तान के काबुल और उसके आसपास के इलाके में पश्तूनों ने रिबेलियन कर दिया था। क्यों किया पश्तूनों ने रिबेलियन? भाई मुगल कमांडर्स थे, उन्होंने कोई पश्तून लड़की को उठा लिया, उसको रेप कर दिया और उसका मर्डर करके उसकी लाश फेंक दी। अब ये बात जब पश्तूनों में फैली तो उनमें बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। खुशहाल खान खट्टक, जो वैसे एक मुगलों के लिए सर्व करता था, लेकिन खुशहाल खान खट्टक ने इस इंसिडेंस के बाद में ये कहा कि अब मुगलों की इस एट्रॉसिटीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और सारे पठानों ने मिलके काबुल और उसके आसपास के इलाके में एक ज़बरदस्त रेबेलियन कर दिया मुगल्स के अगेंस्ट। ऐसा रेबेलियन कि ये इलाका भी मुगलों के हाथ से जाता रहा। तो इस जिस तरह से बाबर ने मुगलों का एस्टैब्लिशमेंट किया था और अकबर ने उसको कंसोलिडेट किया था, हुमायूं ने मेहनत करके दोबारा मुगलों का झंडा लगाया था, उस सब का उस सब के ऊपर औरंगज़ेब ने अपनी फैनेटिक पॉलिसीज़ बना के पानी फेर दिया और मुगलों के डिक्लाइन को यहीं से ही शुरू कर दिया। आज के लेक्चर में यहीं तक अपन बात करेंगे। अगले लेक्चर में मुगल पीरियड के आर्किटेक्चर, एडमिनिस्ट्रेशन, लिटरेचर के बारे में भी बात करेंगे, विजयनगर साम्राज्य के बारे में भी बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।